Hello my dear students, I welcome you all on engineers wallah platform. और चलिए आइए स्टार्ट करते हैं आज के इस लाइव सेशन को। हम लोग पढ़ रहे हैं internal combustion engine, जहां पर लास्ट सेशन की अगर मैं बात करूं तो मैंने आपके साथ डिस्कस करा था कि फ्यूल्स क्या होते हैं, engine एमिशंस के बारे में बात करी थी और इसी के साथ साथ परफॉर्मेंस पैरामीटर्स के बारे में भी डिस्कस करा था। आज का जो सेशन होगा काफी इंटरेस्टिंग आपका होने वाला है, क्योंकि यहाँ पर हम डिस्कस करने वाले हैं fuel injection system. सबसे पहले जो शुरुआत होगी वो शुरुआत आपकी होने वाली है कार्बोरेटर से। हम कार्बोरेटर के बारे में डिस्कस करेंगे, उसके बाद देखेंगे कि कार्बोरेटर में ऐसे क्या प्रॉब्लम्स थी जिसकी वजह से different different fuel injection systems market में आए। ठीक है, तो ये कंप्लीट डिस्कशन हमारा होने वाला है। और इसी के साथ साथ आज के सेशन में fuel injection system आपका खत्म हो जाएगा। जो हमारा कल का सेशन होगा that will be the last session of IC engine. ठीक है, जहां पर हम क्या क्या चीजें डिस्कस करेंगे पहले मैं आपको बता देती हूँ। मैं आपके साथ डिस्कस करूंगी फ्यूल इग्निशन सिस्टम। दो इग्निशन सिस्टम होते हैं, एक बैटरी इग्निशन सिस्टम होता है, दूसरा मैग्नेटो। क्वेश्चंस भी बहुत बढ़िया तरीके से उससे पूछे जाते हैं, तो वो आपको करा के इसी के साथ साथ एक बहुत ही इंटरेस्टिंग और लेटेस्ट टॉपिक है सुपर चार्जिंग। आपने सुना होगा गाड़ियों के पीछे टर्बो चार्जर लिखा रहता है, ठीक है, सुपर चार्ज इंजन्स हमारे मार्केट्स में आ चुके हैं। कई बार आपने देखा होगा कि कंप्रेशर गाड़ी के पीछे लिखा रहता है, तो वो सारी के सारी चीजें हम लोग बढ़िया तरीके से डिस्कस करने वाले हैं। इसके बाद आपका IC engine कंप्लीट हो जाएगा और फिर हम लोग क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे जब हमारी प्रैक्टिस सीरीज एटीन्थ ऑफ सितंबर से शुरू होगी। Are you guys ready? शुरू करें सेशन को, सारे के सारे लोग आ गए हो। आरआरबी JE की क्लासेस कब से शुरू होंगी? भाई जैसे ही नोटिफिकेशन आ जाएगा तुरंत आरआरबी JE की क्लासेस भी शुरू कर देंगे वाईटी पर। और इसी के साथ साथ अगर आपको लगता है कि भाई आरआरबी JE की मुझे अभी से प्रिपरेशन करनी है सीरियस वे में, तो फिर उसके लिए अशोका बैच बेस्ट है, क्योंकि अशोका बैच में सिर्फ SSC JE या सिर्फ कोई इंडिविजुअल एग्जाम नहीं है। हम लोग सब्जेक्ट को बहुत डिटेल में थॉरली कवर कर रहे हैं। ठीक है, वहां पर ये पर्सपेक्टिव है हमारा कि अगर बच्चा जैसे फ्लूइड मैकेनिक्स पढ़ने आया है तो वो ऐसी फ्लूइड मैकेनिक्स पढ़ के जाए कि सारे एग्जाम्स उसके क्लियर हो जाए। इसी तरीके से हर पर सब्जेक्ट को टाइम भी बहुत ज़्यादा दिया गया है। जैसे कि आप यहाँ पर IC engine हमने पाँच दिन में ख़त्म कर दी, वहाँ मैं पच्चीस घंटे लेती हूँ। ठीक है, बेसिक थर्मोडायनेमिक्स यहाँ जल्दी खत्म हो जाएगी, वहाँ मैं साठ घंटे पढ़ाऊंगी। फ्लूइड मैकेनिक्स यहाँ मैंने आठ क्लासेस में कवर करा, वहाँ पर हमारी तीस क्लासेस होती हैं, अस्सी घंटे का सिलेबस हमारा कंप्लीट होता है। ठीक है, फिर उसके बाद बीस घंटे अलग से मैं ले लेती हूँ हाइड्रोलिक मशीन के लिए। तो एक बहुत ही डीप और डिटेल डिस्कशन हमारा चलता है अशोका बैचेस के अंदर। ठीक है, अशोका क्लास में रिकॉर्डेड क्लास होगी, देखो पहले लाइव हो जाती है। हमारे पास क्या है ना, बहुत सारे बच्चे लाइव देखते हैं, जो बच्चे पास आउट हैं या जिनका कॉलेज टाइम क्लैश नहीं करता है, और बहुत सारे बच्चे ऐसे भी हैं जो रात में बैठ के रिकॉर्डेड सेशंस देखते हैं, क्योंकि लाइव के बाद वो रिकॉर्डेड सेव हो जाता है, तो फिर आप रिकॉर्डेड को भी फॉलो कर सकते हो। इट डिपेंड्स ऑन यू कि भाई आप क्या बेटर अपने लिए चूज कर पा रहे हो, ठीक है। रेडी हैं सारे के सारे लोग, तो शुरू करते हैं सेशन को बिना किसी डिले के। सबसे पहले यहाँ पर हम बात करेंगे कार्बोरेटर की। अच्छा, कार्बोरेटर की बात करने जा रहे हैं तो दो शब्द आपने सुने होंगे। राधे राधे जी, मुकुल जी, कल भी आए थे आप सेशन में, मुझे याद है, ठीक है। दो शब्द आपने सुने होंगे, पहला शब्द आपने सुना होगा कार्बोरेटर और दूसरा शब्द आपने सुना होगा carburetion, ठीक है। तो सबसे पहले यहां पर डिस्कस करते हैं कि भाई carburetion क्या है, ठीक है। carburetion, carburetion एक ऐसा प्रोसेस है जो क्या करता है, यूनिफॉर्म एयर फ्यूल का मिक्सचर बना के देता है, ठीक है। It is a process to make uniform air fuel mixture for the engine cylinder, या कह सकते हैं for the combustion chamber. Combustion chamber के अंदर जो एयर फ्यूल का मिक्सचर आपको प्रोवाइड कराना है तो वो किस प्रोसेस से प्रोवाइड कराओगे, carburetion के प्रोसेस से आप प्रोवाइड कराने वाले हो। इस वजह से इसको क्या बोला जाता है, carburetion बोला जाता है। मैं पहले इस छोटी सी लाइन को लिखवा देती हूँ, ठीक है। इट इज अ प्रोसेस ऑफ, अच्छा आप लोग ये बताइए कि carburetion जो है ये कौन से engine में यूज करेंगे, si engine में यूज करेंगे या फिर ci engine में यूज करेंगे, इतना आप बता दो पहले, ठीक है। It is a process of, it is a process to make uniform air fuel, air fuel mixture, ठीक है। एयर फ्यूल का जो आपको मिक्सचर बनाना है तो वो किस प्रोसेस के लिए बनाओगे, किस प्रोसेस से बनाओगे, carburetion के प्रोसेस से बनाओगे। इसी के साथ साथ मिक्सचर कहां पर देते हैं, si engine में देते हैं। तो अभी जो हम डिस्कस करने जा रहे हैं ना fuel injection system, वो स्पार्क इग्निशन engine के लिए डिस्कस करने जा रहे हैं, जहां पर स्पार्क प्लग लगा होता है और एयर फ्यूल का मिक्सचर हमारा कंबशन चैम्बर के अंदर जाता है। तो वो एयर फ्यूल का जो मिक्सचर है उसको बनाने की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो कौन सी डिवाइस लेती है, कार्बोरेटर लेती है, ठीक है ना। वो कौन सी डिवाइस लेती है, कार्बोरेटर लेती है। तो यहां पर हम लिख देते हैं कार्बोरेटर, ठीक है। सो कार्बोरेटर क्या है, इट इज अ डिवाइस जिसकी मदद से हम क्या करने वाले हैं, यूनिफॉर्म एयर फ्यूल मिक्सचर बनाने वाले हैं। ध्यान से सुनिए मेरी बात, एक carburetion हो गया और एक आपका कहलाता है कार्बोरेटर, ठीक है। It is a device, it is a device, ये क्या है, एक डिवाइस है। It is a device which is used, which is used to make, which is used to make air fuel mixture, ठीक है। तो कार्बोरेटर जो है वो एक ऐसी डिवाइस है जो एयर फ्यूल के मिक्सचर को बनाएगी with the process of carburetion, ठीक है। कार्बोरेटर क्यों नाम है भाई, ये तो मुझे नहीं पता, मुझे देखना पड़ेगा कि भाई कार्बोरेटर ही इसका नाम क्यों रखा, क्योंकि जनरली कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स को अगर आप देखोगे तो आपसे ये नहीं पूछता है कि भाई ये नामकरण क्यों हुआ है, ये तो फिजिकल चीज़ें हो गई जिसको आप किसी किताब के थ्रू पढ़ के ही क्लियर कर सकते हो, ठीक है। तो देखो भाई कार्बोरेटर दिखता कैसे है, सबसे पहले हम यहाँ पर इसको ये डिस्कस कर लेते हैं। इस तरीके से एक हमारे पास क्या होता है, फ्यूल चैम्बर होता है। इस फ्यूल चैम्बर के अंदर जो फ्यूल आ रहा होगा बेटा वो यहाँ से आ रहा होगा, स्ट्रेनर से पास होता हुआ, ठीक है ना। स्ट्रेनर क्यों लगाते हैं, ताकि हम फ्यूल को क्या कर सके, छान सके। तो स्ट्रेनर से स्ट्रेन होता हुआ यहाँ पर एक स्ट्रेनर हमने लगा दिया है, ध्यान से देखिए, इस स्ट्रेनर से होता हुआ आएगा और यहाँ पर इस तरीके से मतलब आपका फिल्ट्रेशन का प्रोसेस भी यहीं पर कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। फिर ये हमारा क्या हो गया, this is our chamber, this is our fuel chamber, ठीक है। ये हमारा क्या कहलाएगा, फ्यूल चैम्बर कहलाएगा। देखो जरा ध्यान से, ये हमारा हो गया फ्यूल चैम्बर, ये हमारा क्या हो गया, फ्यूल चैम्बर हो गया, ठीक है। ध्यान से समझने की कोशिश करिए। इस फ्यूल चैम्बर के अंदर क्या भरा होगा, फ्यूल भरा होगा, ठीक है, फ्यूल भरा होगा। तो यहाँ पर इसको क्या करते हैं, फ्यूल भर देते हैं। फ्यूल चैम्बर के अंदर क्या भर दिया बेटा, फ्यूल भर दिया। अब यहाँ पर फ्यूल का लेवल क्या है, अगर आप फ्यूल के लेवल को ऑब्जर्व करोगे तो ये लेवल यहाँ पर फ्यूल का रखा गया है, ठीक है। This is the level of the fuel, fuel का लेवल यहाँ पर हमने रिप्रेजेंट कर दिया, ठीक है। इस फ्यूल के लेवल को मेंटेन करने के लिए क्या करते हैं, यहाँ पर एक फ्लोट चैम्बर होता, मतलब फ्लोट वॉल्व होता है, ठीक है। इस तरीके से फ्लोट वॉल्व लगा होता है। तो जब ये लेवल बराबर हो जाता है तो देखो ये जो शेप है ना, ये इस ओपनिंग के शेप के बराबर है। यहाँ पर ये जो वॉल्व आप देख रहे हो फ्लोट वॉल्व, ये जाके इसको बंद कर देगा और फिर जैसे ही लेवल नीचे जाएगा तो ये फ्लोट वॉल्व नीचे चला जाएगा साथ में, और यहाँ से और फ्यूल आपका आने लगेगा, ठीक है। तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, फ्लोट वॉल्व बोलते हैं, फ्लोट वॉल्व। ये फ्लोट वॉल्व हो गया। और ये क्या था, यहां से आपका फ्यूल जाएगा, यहां से फ्यूल की एंट्री होगी। ये हमारा क्या कहलाता है, स्ट्रेनर कहलाता है। This is known as the strainer. अब बहुत ध्यान से मेरी बात समझने की कोशिश करिएगा। हमारा एम क्या है मैम, एयर फ्यूल के मिक्सचर को बनाना है। एयर फ्यूल के मिक्सचर को कैसे बनाएंगे, ध्यान से देखिए।
एयर फ्यूल के मिक्सचर को कैसे बनाएंगे? यहां से हमारी क्या आ रही होती है, एयर आ रही होती है, ठीक है। यहां से कौन आ रहा होता है, एयर आ रही होती है ऊपर से, यहां से आपका एयर आएगा। कैसे आएगा एयर, देखो ये हो गया आपका एयर की एंट्री, यहां से फ्रेश एयर अंदर आ रही होगी। इस एयर को कंट्रोल करने के लिए यहां पर क्या लगा होता है, चोक लगी होती है, ठीक है ना। एक चोक अगर इस पोजीशन पर है, इसका मतलब इस समय पर एयर का आना अलाउड नहीं है, ठीक है। और ये मैक्सिमम कितना ओपन हो सकता है, मैक्सिमम अगर आप देखोगे तो ये चोक इस तरीके से बेटा ओपन हो जाएगी। मैक्सिमम अगर आप देखोगे कि मैक्सिमम एयर कब आएगी, जब चोक की पोजीशन कैसी हो जाए, वर्टिकल हो जाए, ठीक है। जब चोक की पोजीशन, अभी पूरा सुनो, अभी आप आपके माइंड में जो भी चीजें पहले से पड़ी है ना इसके रिगार्डिंग भूल जाओ, सब भूल जाओ। जो मैं पढ़ा रही हूँ पहले आप उसको पूरा सीक्वेंस में अपने दिमाग के अंदर डालो, फिर जो क्वेश्चन हो आप मेरे से पूछना, मैं सबके आंसर करूंगी, क्योंकि मैं सुपर कॉन्फिडेंट हूं कि मैं आपको सिखा ले जाऊंगी, ठीक है। ये क्या है, चोक है। This is known as the choke. ये चोक क्या करेगी, एयर के फ्लो को कंट्रोल करेगी, ठीक है। अब ध्यान से समझना कैसे काम करती हैं ये सारी चीजें। यहां पर इस तरीके से एक नोजल लगा के फ्यूल को इस तरीके से बाहर लेके आया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर एक सिस्टम हो गया, ठीक है। इस सिस्टम को अभी मैं नहीं बनाती हूँ, सबसे पहले मैं आपको ये दिखा देती हूँ कि यहाँ पर जैसे एयर थोड़ा नीचे आती है तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, क्रॉस सेक्शनल एरिया यहाँ पर कम कर देते हैं। तो हमने यहाँ पर क्या करा है, इस तरीके से अरेंजमेंट करा है कि हम यहाँ पर क्रॉस सेक्शनल एरिया को कम कर देंगे, ठीक है। तो देखो डायामीटर हमने क्या कर दिया, रिड्यूस कर दिया। डायामीटर हमने बेटा क्या कर दिया, रिड्यूस कर दिया। तो ये आपका सिस्टम आ गया, ठीक है, ये पूरा सिस्टम आ गया। अब आप क्या करोगे, एक सेक्शन क्या हम यहां पर भी ले सकते हैं? हाँ मैम ले सकते हैं, जहां से एयर की एंट्री हो रही है। इसको आप क्या करो, वन सेक्शन कंसिडर कर लो। एक सेक्शन हम कहां पर बेटा ले सकते हैं, एक सेक्शन हम वहां पर ले सकते हैं जहां पर फ्यूल जो है वो आपका क्या होगा, बाहर निकलेगा, ठीक है ना, जहां पर फ्यूल जो है बाहर निकलेगा उसको भी हम कंसिडर कर लेते हैं। देखो जरा इसका लेवल थोड़ा नीचे लेके जाते हैं, ठीक है, ये आ गया, ये आ गया लेवल आपका, ठीक है, और ये हमारा फ्लोट आ गया, फ्लोट वॉल। चलो इस फ्लोट वॉल को यहाँ पर सेट कर देते हैं इस तरीके से, ठीक है। अब देखो जरा यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर क्रॉस सेक्शनल एरिया हमने कम करा है, ठीक है, यहाँ पर क्रॉस सेक्शनल एरिया हमने कम करा है। तो देखो क्या होगा, यहां से एक पाइपलाइन कनेक्ट करेंगे, नोजल लगाएंगे, ठीक है, पाइपलाइन कनेक्ट करेंगे, नोजल लगाएंगे जो इस तरीके से कनेक्टेड होगी, जो बेटा इस तरीके से कनेक्टेड होगी, और यहीं से आपका क्या आने वाला है, फ्यूल बाहर आने वाला है। अब आपको एक चीज दिख रहा होगा कि मैम अगर हम इसको यहाँ पर कनेक्ट करते तो क्या प्रॉब्लम थी आपको? आप ऐसा, आपको ऐसा फील हो रहा होगा कि यहाँ से थोड़ी हाइट हमने बढ़ा दी है। यहाँ से अगर आप देखोगे तो ये थोड़ी हाइट हमने यहाँ पर ऊपर तक मेंटेन रखी। क्यों रखी है? देखो आपको एक चीज पता है, क्योंकि आप ऑलरेडी फ्लूइड मैकेनिक्स पढ़ चुके हो कि अगर कहीं पर फ्लूइड भरा हुआ है तो यहाँ पर अगर आप फ्लूइड को भरोगे तो दोनों साइड पर जो लेवल होगा फ्लूइड का, यहाँ तक तो लेवल ऑटोमेटिकली मेंटेन होगा ना, क्योंकि भाई ओपन टू एटमॉस्फेयर होगा, ठीक है। अगर ये ओपन टू एटमॉस्फेयर है तो आपने भी पढ़ा है कि अगर कोई मैनोमीटर है ओपन टू एटमॉस्फेयर है तो यहाँ पर जितना मैनोमेट्रिक फ्लूइड का लेवल होगा उतना ही यहाँ पर होगा। डिफ्लेक्शन कब होगा? जब प्रेशर डिफरेंस आपको मिले। तो अगर आप एकदम यहाँ पर कनेक्ट करते हैं ना, जितना लेवल आपके फ्यूल का है, तो फिर प्रेशर डिफरेंस की वजह से कितना फ्यूल नीचे गिरा आपको समझ ही नहीं आता। किसी एक्सीडेंट की वजह से भी फ्यूल फिर जो है नीचे गिरने की कैपेबिलिटी रखता था। अगर आपने इसको थोड़ा सा ऊपर ले गए, मतलब क्या करा, थोड़ा हाइट मेंटेन कर दी, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, नोजल टिप हाइट बोलते हैं। इसका नाम क्या है, नोजल टिप हाइट। अगर आप यहां पर थोड़ी सी नोजल टिप हाइट को मेंटेन कर दोगे तो अब जो फ्यूल बाहर आएगा वो पक्का सिर्फ प्रेशर डिफरेंस की वजह से ही आ सकता है, क्योंकि यहां से लेकर यहां तक की जो जर्नी है ना फ्यूल की, तो वो तभी हो सकती है जब यहां पर प्रेशर कम हो जाए और फ्यूल फिर यहां से बाहर निकलेगा। किसी एक्सीडेंट के कारण या किसी भी रीजन के कारण फ्यूल बाहर नहीं आएगा, ठीक है। आगे बात समझ में? तो इस वजह से हमने क्या करा है, यहाँ पर नोजल टिप हाइट देके रखी है। अब यहाँ से क्या आएगी, एयर आएगी, यहाँ से फ्यूल आएगा। अब जब एयर फ्यूल आ जाएंगे तो दोनों यहाँ से क्या होगा, आपको मिक्सचर देखने को मिलेगा। और इस मिक्सचर को भी कंट्रोल करने के लिए हमारे पास क्या होता है, इस तरीके से थ्रॉटल लगा होता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर आप देख सकते हो एक थ्रॉटल वॉल लगा हुआ है। जो एक्सेलरेटर आप लेते हो ना, एक्सेलरेटर ज्यादा लेते हो तो ये क्या होता है, थ्रॉटल वॉल खुलता चला जाता है। आपके एक्सेलरेटर के साथ ही ये थ्रॉटल वॉल आपका कनेक्टेड है। जितना आप एक्सेलरेशन कर लोगे, जितना आप एक्सेलरेटर को खींचोगे, उतना ये थ्रॉटल वॉल्व आपका क्या होने वाला है, ओपन होने वाला है। So this is known as the throttle valve, ठीक है। अगर आपको ज्यादा पावर चाहिए, ऑब्वियस सी बात है, गाड़ी चला रहे हो, हाईवे पर हो, ठीक है, आपने सोचा कि भगाना है मुझे यहाँ पर, आपने एक्सेलरेटर पूरा खींच दिया तो थ्रॉटल वाल्व ओपन होगा, ज्यादा एयर फ्यूल का मिक्सचर आपका सिलेंडर के अंदर आएगा और बढ़िया परफॉर्मेंस आपको मिलेगी, ठीक है ना। तो ये हो गया एयर प्लस फ्यूल, यहां से एयर प्लस फ्यूल का मिक्सचर आने वाला है। अब ये काम कैसे करेगा, थोड़ा सा समझने की कोशिश करियो। होता क्या है, यहां से जब एयर आएगी तो आपको भी पता है कि यहां पर हमने क्या कर दिया है, क्रॉस सेक्शनल एरिया कम कर दिया है। अगर एरिया कम है तो क्या वेलोसिटी बढ़ेगी, जल्दी से मुझे बताइए। बिल्कुल बढ़ेगी। एरिया कम होता है तो वेलोसिटी बढ़ती है। कैसे पता चला मैम? कॉन्टिन्यूटी इक्वेशन से पता चला, क्यू बराबर acceleration into area into velocity से पता चला।
आ रही बात समझ में कि नहीं? तो एरिया कम होगा, वेलोसिटी बढ़ जाएगी। अगर वेलोसिटी बढ़ रही है तो मतलब काइनेटिक एनर्जी बढ़ रही है। अब बर्नौली क्या कहती है, बर्नौली इक्वेशन क्या कहती है, स्टडी फ्लो एनर्जी इक्वेशन से भी बर्नौली समझ सकते हो कि भाई अगर काइनेटिक एनर्जी बढ़ रही है तो प्रेशर एनर्जी को घटना पड़ेगा। तो यहाँ पर होता क्या है कि प्रेशर कम हो जाता है। तो जैसे ही प्रेशर कम होगा, कौन से सेक्शन की बात चल रही है, टू सेक्शन की बात चल रही है, इस सेक्शन को थ्री सेक्शन कंसिडर कर लो, ठीक है। और ये जो ओपनिंग है ये ओपन टू एटमॉस्फेयर है, वेंट क्रिएट करा गया, ठीक है। तो यहाँ पर आपका क्या होगा, प्रेशर कम होगा। जैसे ही प्रेशर कम होगा तो क्या होने वाला है, फ्यूल यहाँ से भागेगा। मैंने आपको हमेशा से बता के रखा है कि फ्लूइड, हम, आप सब लोग हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ जाना चाहते हैं। आज भी हम जो मेहनत कर रहे हैं, इतना प्रेशर बेयर कर रहे हैं, क्यों? ताकि आने वाला जो हमारी जिंदगी का समय है वो प्रेशर रिलीज हो जाए, उसमें से हम आराम से जीवन काट सके। अगर आज आपसे अभी से कोई कह दे कि भाई जीवन भर ऐसे ही प्रेशर रहेगा, चाहे जितनी भी तैयारी कर लो, आप अभी प्रिपरेशन छोड़ के भाग जाओगे, ठीक है। तो हर चीज क्या है आपको पता है, high pressure to low pressure की तरफ जाना चाहती है। तो जैसे ही यहाँ पर प्रेशर कम होगा फ्यूल बाहर निकलेगा, फ्यूल बाहर निकलेगा तो फिर एयर फ्यूल का रेशियो आपका मिक्सचर बनेगा और ये मिक्सचर आपका यहाँ से सप्लाई कर दिया जाएगा, कहाँ पर, सिलेंडर के अंदर। समझ आ रहा है किस तरीके से सिंपल कार्बोरेटर काम करता है? जल्दी से बताइए मुझे, सिंपल कार्बोरेटर का वर्किंग प्रिंसिपल आपको समझ आ रहा है? आपको अच्छा ये समझ आ रहा है कि मैम ये तो वेंचुरी के प्रिंसिपल पर काम कर रहा है, वेंचुरी के प्रिंसिपल पर काम कर रहा है, ऐसे ही तो वेंचुरी थी। अरे भाई वेंचुरी भी तो इसी तरीके से काम कर रहा था। तो हमेशा ध्यान रखना, it works on the principle of Venturi, it works, it works on the principle of, on the principle of Venturi, it works on the principle of Venturi, ठीक है। तो इस तरीके से आपका पूरा सिंपल कार्बोरेटर काम करता है। अब हमको चाहिए क्या, देखो हम क्या बना रहे हैं, मैम मिक्सचर बना रहे हैं। क्या हम यहाँ पर ये बोल सकते हैं कि मैम मिक्सचर बना रहे हैं, इसका मतलब एयर फ्यूल रेशियो चाहिए हमको, इससे हमको इससे क्या चाहिए, एयर फ्यूल रेशियो चाहिए। ध्यान से देखना, अगर हम एयर फ्यूल रेशियो की बात कर रहे हैं, अगर हम एयर फ्यूल रेशियो की बात कर रहे हैं तो ये क्या होगा, mass of the air divided by mass flow rate of the fuel. यही चाहिए कि नहीं चाहिए? एयर फ्यूल मिक्सचर का क्या मतलब है? Mass of the air, mass flow rate of the air divide by mass flow rate of the fuel. ये वैल्यू अगर हम निकाल लेंगे तो हमें एयर फ्यूल रेशियो पता चल जाएगा कि कितना एयर फ्यूल रेशियो हमें कार्बोरेटर क्रिएट करके दे रहा है, ठीक है। तो हमारा टास्क क्या है कि हम mass flow rate of the fuel निकाल लें, mass flow rate of the air निकाल लें। सबसे पहले मैं फ्यूल की बात करती हूँ, क्योंकि देखो फ्यूल लिक्विड फॉर्म में है, ठीक है। यहाँ पर फ्यूल किसके फॉर्म में भरा हुआ है, लिक्विड के फॉर्म में भरा हुआ है। तो यहाँ पर लिक्विड के लिए है तो मतलब फ्यूल जो है वो इनकम्प्रेसिबल है। बर्नौली इक्वेशन आसानी से हम लगा सकते हैं। तो जो फ्यूल की कैलकुलेशन है वो सबसे पहले करने की कोशिश करते हैं। छोटी छोटी चीजें समझने की कोशिश करिएगा। फ्यूल किस नोजल से निकलने वाला है? मैम फ्यूल इस नोजल से निकलने वाला है। मैम फ्यूल जो निकलेगा वो इस नोजल से निकलने वाला है, यहाँ से फ्यूल आपका बाहर निकलने वाला है। This is the diameter of the nozzle जहाँ से फ्यूल निकलेगा, ठीक है। एयर कौन से डायमीटर से पास होने वाली है? मैम एयर इस डायमीटर से पास होने वाली है, दिस इज द डायमीटर जिससे एयर पास होगी, ठीक है ना। तो मान लेते हैं कि यहाँ पर ये जो डायमीटर मिल रहा है ये फ्यूल के लिए है और ये जो डायमीटर मिल रहा है that is for the air. तो क्या हम क्रॉस सेक्शनल एरिया निकाल सकते हैं? मैम ये सब कर ही क्यों रहे हो? देखो समझने की कोशिश करो। मास फ्लो रेट का फॉर्मूला क्या होता है, सबसे पहले आप ये समझिए। मास फ्लो रेट होता है mass per unit time. Mass को आप लिख सकते हो density into volume divide by time. इसी के साथ डेंसिटी वॉल्यूम को आप लिख सकते हो area into length divide by time, और लेंथ बाय टाइम को आप लिख सकते हो वेलोसिटी। तो density into area into velocity, ये आपका कहलाता है मास फ्लो रेट। अगर हमको यहाँ पर एक फॉर्मूला चाहिए, एक वैल्यू चाहिए कि भाई हमें mass flow rate of the air मिल जाए, mass flow rate of the air मिल जाए, तो आप क्या करोगे? आप बोलोगे कि मैम सॉरी, पहले एयर की बात नहीं करते हैं, फ्यूल की बात कर लेते हैं। तो आप बोलोगे कि मैम यहाँ पर डेंसिटी बता दो फ्यूल की कितनी है, तो जो फ्यूल हम यूज कर रहे होंगे उसकी डेंसिटी ऑब्वियसली हमें पहले से पता होगी। जो फ्यूल हम यूज कर रहे होंगे उसकी डेंसिटी हमें पहले से पता होगी। इसके बाद हम क्या लिखेंगे? एरिया, किस क्रॉस सेक्शनल एरिया से फ्यूल बाहर निकल रहा होगा, और उसके बाद हम क्या लिखेंगे? वेलोसिटी लिखेंगे फ्यूल की, कि किस वेलोसिटी से फ्यूल बाहर निकला। अगर ये तीनों चीजें पता चल जाए तो क्या हमें एम डॉट एफ पता चल जाएगा? हाँ मैम, ये तो चलो प्रॉपर्टी है, ये तो हम जो फ्यूल यूज कर रहे होंगे उसकी डेंसिटी पता होगी। एएफ कैसे निकालोगे? अभी अभी आपने नोजल का डायामीटर डिसाइड करा है तो उससे हमें एएफ पता चल गया है, फॉर्मूला हो जाएगा pi by four D F square. Ma'am D F कहाँ से पता चलेगा? अरे भाई तुम ही तो डिजाइन कर रहे हो कार्बोरेटर, तुम ही तो डीएफ डिसाइड करोगे, तुम ही तो इंजीनियर हो, तो तुमने डीएफ भी डिसाइड कर दिया। तो हमको एक चीज एकदम क्रिस्टल क्लियर वे में समझ आ गई है कि मैम रो एफ और एएफ निकालना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। जो फ्यूल होगा उसकी डेंसिटी पता होगी, रो एफ पता चल गया, जिस नोजल से फ्यूल बाहर निकल रहा होगा उस नोजल का डायामीटर हमारे पास होगा, pi by four D F square करके उसका एरिया भी निकाला जा सकता है। इसी के साथ साथ अब हमको चिंता किसकी है? वेलोसिटी, कि फ्यूल किस वेलोसिटी से बाहर निकल रहा है। क्या उसके लिए हम कैलकुलेशन कर सकते हैं? यस और नो, जल्दी से जवाब दो मुझे। क्या उसके लिए हम कैलकुलेशन कर सकते हैं? यस और नो, जल्दी से जवाब दो। पूरा हमारे पास सिस्टम है, सारे पॉइंट्स पर हमें सारी चीजें पता है, क्या हम कैलकुलेशन कर सकते हैं? जल्दी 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 बताइए, जल्दी बताइए।
बहुत ही बढ़िया। अब देखो कैलकुलेशन शुरू कर रहे हैं, ठीक है। यहां पर देखो वेंट है ओपन, ठीक है, ये वेंट ओपन करना भी जरूरी है वरना यहां से फ्यूल नहीं जाएगा, तो एक पूरा प्रॉपर फ्लो मेंटेन करने के लिए वेंट बनाना जरूरी है। मगर हाँ, वेंट बना हुआ है तो एक चीज ये पता है कि P3 पर कौन सा प्रेशर होगा, एटमॉस्फेरिक प्रेशर होगा, क्योंकि वेंट ओपन है। P3 पर कौन सा प्रेशर होगा, एटमॉस्फेरिक प्रेशर। अच्छा, एयर भी एम्बिएंट से आ रही है तो P1 पर भी कौन सा प्रेशर होगा, एटमॉस्फेरिक प्रेशर होगा। इस कारण से हमको ये दिख रहा है कि P3 और P1 दोनों एक दूसरे के क्या होंगे, बराबर होने वाले हैं, ठीक है। हम क्या करते हैं, यहां से फ्यूल हमारा गिर रहा है नीचे, ये लेवल कौन मेंटेन करने वाला है, ये फ्लोट, ये फ्लोट वॉल मेंटेन करने वाला है, तो ये लेवल तो कहीं जाने वाला नहीं। तो इस लेवल पर जो वेलोसिटी होगी that will remain equal to the zero. क्यों? क्योंकि यहां पर हम मान के चल रहे हैं कि फ्यूल चैम्बर का जो हेड है वो कांस्टेंट मेंटेन रहने वाला है। फ्यूल चैम्बर का जो हेड है वो कांस्टेंट मेंटेन रहने वाला है। We three पर जीरो वेलोसिटी, ठीक है। हम क्या करते हैं, फ्यूल आपको पता है एक इनकम्प्रेसिबल फ्लूइड है, तो बाय अप्लाइंग बर्नौली इक्वेशन क्या करते हैं बेटा, बर्नौली इक्वेशन अप्लाई करते हैं। Bernoulli equation between, between point two and three, ठीक है ना, दो पॉइंट पर एंड तीन पॉइंट पर बेटा क्या करते हैं, बर्नौली इक्वेशन को अप्लाई कर देते हैं। जैसे ही आप अप्लाई करोगे तो आपको क्या करना पड़ेगा, रेफरेंस लाइन लेनी पड़ेगी। तो मान लियो यही आपकी थ्री वाली जो लाइन है वो रेफरेंस लाइन है। तो यहां पर देखो टू पॉइंट पर वेलोसिटी क्या होगी, पहले प्रेशर की बात कर लेते हैं, P two by rho g, Bernoulli equation क्या हो जाएगी, P two by rho g, total energy two point पे लिखिए, ठीक है। अब यहां पर जो डेंसिटी लिखोगे किसकी लिखोगे, फ्यूल की लिखोगे, density of the fuel into g, ठीक है। प्लस कर दीजिए, वेलोसिटी कितनी है, V two square by two g plus reference line से आप मुझे बताइए इसका पोटेंशियल हेड कितना है, बर्नौली क्या होती है, P by rho g V square by two g plus Z. ये रेफरेंस लाइन से टू पॉइंट पर पोटेंशियल हेड कितना होगा बताइए जरा, इस रेफरेंस लाइन से टू पॉइंट का पोटेंशियल हेड कितना होने वाला है, आंसर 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 जल्दी से बताइए, आंसर करिए जल्दी से। Z, बहुत ही बढ़िया, बेहतरीन। अब मुझे यकीन हो गया कि तुमको समझ आ रहा है, ठीक है। ये पूछने का रीजन ही यही था कि अगर जो Z बता पाएगा उसको समझ आ रहा है, सब कुछ समझ आ रहा है उसको, ठीक है। तो रेफरेंस लाइन से ये पॉइंट Z हाइट पर है, तो ये आपका हो जाएगा Z, नोजल टिप हाइट, ठीक है। P3 पर देखिए, P3 by rho g फ्यूल की डेंसिटी रखते हैं यहाँ पर, ठीक है, plus V three square by two G plus reference line से अगर आप परपेंडिकुलर डिस्टेंस देखोगे तो तीन पॉइंट पर ही रेफरेंस लाइन ले ली है तो जीरो हो जाएगा। ये देखो जीरो हो गया, ध्यान से देखना जरा, ये जीरो हो गया, ये भी वैल्यू क्या किसके बराबर हो गई, जीरो के बराबर, और यहाँ पर P3 किसके बराबर है, P1 के बराबर है, ठीक है। तो हम यहाँ से क्या करते हैं, V2 की वैल्यू निकालने की कोशिश करते हैं। कैसे निकालेंगे, मैं लिखूंगी P1 upon rho F G, इस P2 upon rho F G को इधर ले जाऊंगी और Z को भी उधर ले जाऊंगी, तो देखो क्या मिलेगा, इधर मुझे मिल जाएगा V2 square upon two G, इसको मैं इधर ही लिख देती हूँ V2 square upon two G. उस साइड पर P3 की जगह हमने क्या लिख दिया है, P1 upon rho F into G, ठीक है। इसी के साथ माइनस, अब इस वाली वैल्यू को उठा के इधर ले आओ तो माइनस का P2 मिलेगा, माइनस का P2 upon rho F into G, और ये मिल जाएगा माइनस का Z plus का है उधर जाके माइनस का हो जाएगा, माइनस का Z, ठीक है। तो यहां से हम क्या कर सकते हैं, V2 square निकाल सकते हैं, ये आपका हो जाएगा 2g। मैं यहाँ पर क्या करती हूँ, rho rho F into G LCM ले लेती हूँ। जैसे ही बेटा आप एलसीएम लोगे यहाँ पर आपको मिलेगा P1 minus P two, यहाँ पर रो एफ जी है नहीं तो रो एफ जी जेड के बराबर हो जाएगा, ठीक है। आप अंडर रूट ले लो और यहाँ पर आप देख सकते हो इस जी से ये जी कट जाएगा, काटने के बाद वेलोसिटी निकाल सकते हैं, ठीक है। तो ये जो V2 velocity है ये क्या है, फ्यूल किस वेलोसिटी से बाहर आ रहा है, ये V2 वो है, और यहां पर हो जाएगा अंडर रूट, ये अंडर रूट लग गया, यहां पर क्या बचा, टू बचा, ब्रैकेट में क्या बचा बेटा, P1 बचा, माइनस P2 बचा, minus density of fuel G, nozzle tip height बची, और डिवाइडेड बाय कितना बच गया है, divided by rho F into G बच गया, नॉट जी, रो एफ बच गया। क्लियर हो गया? जल्दी से मुझे बताइए क्या यहां पर क्लियर हुआ? हमने फ्यूल की वेलोसिटी निकाल ली, यहां पर जो हमारा V2 होगा, what will be your V2, V2 क्या होने वाला है, फ्यूल की वेलोसिटी होने वाली। तो एक बार खुद सोच के बताओ कि हमको यहां पर सारी चीजें तो मिल गई ना। देखो जरा ध्यान से, mass flow rate of the fuel चाहिए होगा तो density of the fuel into AF कितना है, pi by four D F square, या ए एफ ही रख दो, चलो इसका फॉर्मूला तो आपको पता ही है, फ्यूल का क्रॉस सेक्शनल एरिया इनटू, देखो रो एफ ए एफ ऐसे ही रख दिया, वी एफ की वैल्यू आपने जो निकाली है उठा के यहां पर पुट कर दियो, उठा के यहां पर पुट कर दियो, two times of P one minus P two minus rho F G into Z divided by कितना आ जाएगा, रो एफ के बराबर हो जाएगा, ठीक है। अब देखो जरा, ये रो एफ ये रो एफ से कटेगा। आप मुझे बताओ कहीं पर x upon under root x लिखा हुआ है, इसको सॉल्व करते हो तो क्या आता है, आंसर करिए।
We three zero क्यों कर दिया? क्योंकि वो जो आपको फ्यूल का चैम्बर दिख रहा है ना, हम मान के चल रहे हैं कि फ्यूल एक कांस्टेंट लेवल पर आपका भरा हुआ है, ठीक है। तो इस वजह से क्या करते हैं, फ्लूइड मैकेनिक्स का ये कंसेप्ट है कि अगर फ्यूल का लेवल यहाँ पर मेंटेन है तो ये रिजर्वायर है ना बेसिकली, तो रिजर्वायर का लेवल हम मान के चल रहे हैं कि चेंज नहीं होगा। इस पॉइंट को अगर आप देखोगे यहीं रहने वाला है, तो वेलोसिटी जीरो कंसिडर कर ली, ठीक है। रूट एक्स मिलेगा, बहुत ही बढ़िया। X upon under root x root x होता है, तो rho F upon under root F क्या हो जाएगा, अंडर रूट एफ, मतलब ये जो रो एफ है ये ऊपर चला जाएगा इससे कटने के बाद। तो दो एक्सप्रेशन यहां पर लिखूंगी, दोनों पर ध्यान देना। Mass flow rate of the fuel आ गया है A F under root under root, ये रो एफ अंदर चला गया, two times of rho F, साथ में मिला है P one minus P two minus rho F G Z, ये आ गया मास फ्लो रेट। अगर मैं नोजल टिप हाइट को नेग्लेक्ट कर दूं, ठीक है, तो एक और फॉर्मूला यहां पर बन सकता है, उसको भी लिख लो, जरूरत पड़ेगी तो इस्तेमाल कर लेंगे। ए एफ अंडर रूट, अगर मैं नोजल टिप हाइट को नेग्लेक्ट कर दूं, neglect nozzle tip height, CBT one निकालने के बाद जब सीबीटी टू दोगे ना तो यहीं से सवाल बनेंगे, ठीक है। तो ये बनेगा two times of rho F, साथ में मिल जाएगा P one minus P two. क्या बताइए आप, mass flow rate of the fuel का फॉर्मूला एकदम क्लियर हो गया है। जितने भी डब्बे बने हैं ये सारे डब्बे आप सभी लोगों के लिए बहुत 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 ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जब तक आप डब्बों पर फोकस नहीं करोगे तब तक आपके क्वेश्चन नहीं बनेंगे। एज इट इज फॉर्मूलाज पूछे गए हैं। कार्बोरेटर में मास फ्लो रेट का फॉर्मूला क्या होता है तो यही पूछेगा सीबीटी वन में। सीबीटी टू में क्या करेगा, आपको एएफ दे देगा, रो एफ दे देगा, पी वन पी टू बता देगा और आपसे मास फ्लो रेट निकलवा लेगा। यहीं से न्यूमेरिकल बन जाएगा। सीबीटी वन में न्यूमेरिकल नहीं पूछेगा, कभी न्यूमेरिकल नहीं पूछता यहां से carburetion से, हमेशा क्या पूछता है, फॉर्मूला पूछता है। जो डब्बे बने हैं एज इट इज फॉर्मूलाज आपको ऑप्शंस में देखने को मिलेंगे। क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है? जल्दी से बताइए, जल्दी से मुझे बताइए, ठीक है। सीबीटी वन में कोई कैलकुलेशन की जरूरत इतनी पड़ती नहीं है, इस वजह से आपको कैलकुलेटर भी नहीं दिया जाता है। अच्छा, आपको ऐसा नहीं लग रहा आप लोग फ्लूइड मैकेनिक्स पढ़े हुए हो, वहां पर भी डिस्चार्ज निकाला था, ठीक है ना, वहां पर भी आपने डिस्चार्ज निकाला था, तो वहां पर जब आपने आइडियल डिस्चार्ज निकाला था तो क्या आया था, A one A two under root two G H upon under root A one square minus A two square. मगर जब एक्चुअल डिस्चार्ज निकाला था तो क्या आपने कोई कोफिशिएंट इंट्रोड्यूस कराया था? क्या आपने कोई कोफिशिएंट इंट्रोड्यूस कराया था?
<laughs> सोचो, क्या आपने कोई कोफिशिएंट इंट्रोड्यूस कराया था? इसी तरीके से यहाँ पर जो मास फ्लो रेट है that is the ideal mass flow rate, ideal mass flow rate. Actual में देखोगे तो कुछ चीजें चेंज होंगी। C D mass flow rate में मास फ्लो रेट है क्या? रो इंटू क्यू ही तो है, डेंसिटी इंटू डिस्चार्ज ही तो है। तो डिस्चार्ज अगर ले रहे हो, फिर से समझाती हूँ इस बात को, ध्यान से समझो, यहाँ पर आप समझ सकते हो रो इंटू एवी है क्या? ये रो इंटू क्यू है। अगर क्यू थ्योरेटिकल रख रहे हो तो सी डी नहीं आएगा, मगर इसी के साथ रो इंटू क्यू एक्चुअल रखोगे तो ये किसके बराबर हो जाएगा? आपने देखा होगा कि एक्चुअल क्यू जो होता है वो C D times of theoretical Q के बराबर होता है। ये सारी चीजें पढ़ाई गई थी अलग से। तो यहाँ पर भी क्या करना चाहिए हमें, फ्यूल के लिए बेटा एक कोफिशिएंट ऑफ डिस्चार्ज इंट्रोड्यूस कर देना चाहिए, ठीक है। अगर हम करेक्ट की बात करें कि मतलब actual mass flow rate of the fuel actual situation में अगर देखें तो हमको क्या देखने को मिलने वाला है, ध्यान से देखो जरा, ध्यान से देखो जरा, एक्चुअल सिचुएशन में आपको क्या देखने को मिलने वाला है, ये आपको मिलेगा सी डी एफ, ठीक है, A F under root two times of rho F, साथ में मिलेगा P one minus P two minus rho F G Z, जब नोजल टिप हाइट कंसिडर करी। अगर नोजल टिप हाइट कंसिडर नहीं करी तो एक्चुअल मास फ्लो रेट आपका कितना आ जाएगा, सी डी एफ फ्यूल के लिए कोफिशिएंट ऑफ डिस्चार्ज, फ्यूल जिससे निकल रहा है उस नोजल का cross sectional area two times of density of the fuel P one minus P two, जहाँ पर सी डी क्या है, सी डी एफ क्या है, coefficient of discharge है, coefficient of discharge, coefficient of discharge. आगे बात समझ में? तो अभी देखो इस पूरी पूरी स्टडी का सिर्फ एक पहलू क्लियर करा है हम लोगों ने। कौन सा पहलू क्लियर करा है? एक पार्ट क्लियर हुआ है कि मैम एयर फ्यूल रेशियो में एम डॉट एफ की वैल्यू कैसे निकालेंगे, आपने एकदम बढ़िया तरीके से झमाझम तरीके से समझा दिया। अब क्या निकालना है, mass flow rate of the air, ठीक है। अच्छा, एयर के साथ एक लोचा है, बताती हूँ क्या। एयर अगर आप देखोगे तो आपको भी पता है एयर क्या होती है, एयर क्या होती है, कंप्रेसिबल है। अगर हम एजम्पशन ले लें तो हम एयर को एज अ इनकम्प्रेसिबल फ्लूइड भी ट्रीट कर सकते हैं, ठीक है ना। एयर क्या है, एयर हमारी कंप्रेसिबल भी है, तो वैसे तो जनरली कंप्रेसिबल है, अगर आप एग्जैक्ट कैलकुलेशन करोगे, एग्जैक्ट मेथड देखोगे तो एयर को कंप्रेसिबल लेके ही सारी कैलकुलेशन करनी है, बिकॉज एयर इज कंप्रेसिबल। मगर अगर हम अप्रोक्सीमेट एनालिसिस करें, हम अप्रोक्सीमेट एनालिसिस करें तो हम एयर को क्या कर सकते हैं, इनकम्प्रेसिबल भी कंसिडर कर सकते हैं।
आई बात समझ में कि नहीं? अब इससे चेंजेस क्या आएंगे मैम? डेंसिटी में भरम, भयंकर चेंज आने वाला है, डेंसिटी चेंज होगी। एयर की कैलकुलेशन मुझे ऐसा लगता है कि थोड़ी ज्यादा टिपिकल होनी चाहिए as comparison to the fuel, क्योंकि फ्यूल में हमें ऐसा सोचना ही नहीं था, फ्यूल तो लिक्विड था, अगर लिक्विड था तो इनकम्प्रेसिबल था ही था, तो वहां पर एग्जैक्ट अप्रोक्सीमेट का कोई फंडा बनता ही नहीं है। फंडा किसमें बन रहा है? एयर में बन रहा है, ठीक है। तो चलो भाई एयर की कैलकुलेशन करते हैं और दोनों पहलू को फील करने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले मैं क्या करती हूँ, एग्जैक्ट मेथड से बताती हूँ। तो सबसे पहली एनालिसिस हम लोग कैसे करने जा रहे हैं, एग्जैक्ट एनालिसिस करने जा रहे हैं। समझो यहां पर एग्जैक्ट एनालिसिस, ठीक है। आप मुझे ये बताओ, जब आप यहां से एयर फ्यूल का रेशियो बना रहे होगे, जब आप यहां से एयर फ्यूल का रेशियो बना रहे होगे, क्या कोई वर्क ट्रांसफर कर रहे हो? नहीं, there is no work transfer. यहां पर कोई भी वर्क का ट्रांसफर आपका नहीं हो रहा है। जब एयर इस वॉल से पास होती हुई आती है ना, तो एक्चुअल में यहां पर आपको एक थ्रॉटलिंग प्रोसेस और इसी के साथ साथ एक रिवर्सिबल एडियाबैटिक प्रोसेस देखने को मिलता है। ये अजम्पशन है। एयर की कैलकुलेशन के लिए आपको काफी सारे अजम्पशंस कंसिडर करने पड़ेंगे। पहले हम यहाँ पर कुछ अजम्पशंस आपको लिखवा देते हैं, वरना फिर बोलोगे कि ऐसे कैसे कंसिडर कर लिया कुछ भी, है कि नहीं। अजम्पशंस, एयर लोगे तो कुछ अजम्पशंस यहाँ पर कंसिडर करने ही पड़ेंगे। सबसे पहला अजम्पशन क्या कंसिडर करते हैं, air is considered to be ideal gas, ठीक है ना। Air is air is considered considered to be ideal gas, ideal gas, ठीक है। यहां पर अगर आप देखोगे कोई भी हीट का इन्वॉल्वमेंट नहीं है, तो हम क्या मान सकते हैं, एडियाबैटिक। मगर एडियाबैटिक में भी हम क्या कंसिडर करेंगे कि जहां पर जो भी प्रोसेस हो रहा है उसको हम क्या कंसिडर करने वाले, एडियाबैटिक में भी आप रिवर्सिबल एडियाबैटिक को यहां पर कंसिडर करोगे। The flow of air is assumed to be reversible adiabatic, ठीक है ना। Flow of air is assumed to be reversible adiabatic, ठीक है। इसी के साथ साथ हम यहाँ पर क्या करते हैं, जब वन से चल रहा है तो देखो एयर चल रहा है, ठीक है। जब टू पर आ रहा है तो यहाँ पर क्या होगा, एयर प्लस फ्यूल का मिक्सचर बनेगा। तो आपको भी पता है कि एयर और फ्यूल के में क्या डेंसिटी डिफरेंस है, बहुत ज्यादा डेंसिटी डिफरेंस है। अगर आप एयर की डेंसिटी देखोगे तो 1.26 किलोग्राम प्रति मीटर क्यूब एट एसटीपी पर मिलती है, स्टैंडर्ड टेम्परेचर प्रेशर पर। इसी के साथ साथ, ठीक है, इसी के साथ साथ अगर आप फ्यूल की डेंसिटी, let us consider हम पेट्रोल की बात कर रहे हैं, तो पेट्रोल की जो डेंसिटी होती है वो 700 से लेकर 700 80 किलोग्राम प्रति मीटर तक, मीटर क्यूब तक वेरी करती है। तो आपको समझ आ रहा होगा कि मैम हमारे पास ह्यूज डेंसिटी डिफरेंस है एयर और पेट्रोल में, जिसकी वजह से अगर आप यहाँ पर पोटेंशियल हेड को जरा देखो, एयर के लिए पोटेंशियल हेड लिखोगे तो एम जी एच, एम क्या होता है, density into volume into G into H, ठीक है। इसी तरीके से पोटेंशियल एनर्जी अगर आप फ्यूल की देखोगे तो वो भी यही होगा, एम जी एच, एम क्या है, डेंसिटी ऑफ द फ्यूल हो जाएगा। अब आपको पता है कि डेंसिटी डिफरेंस चूंकि दोनों में बहुत ज्यादा है, तो आप मुझे बताइए क्या दोनों में बहुत ज्यादा पोटेंशियल डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा? बताइए, आंसर करिए। एयर को अगर आप फील करो, पोटेंशियल एनर्जी को यहाँ पर फील करने की कोशिश करो, क्योंकि आप देख पा रहे हो एयर की डेंसिटी बहुत कम है, फ्यूल की डेंसिटी क्या है, बहुत ज्यादा है, लिक्विड है क्योंकि, तो पोटेंशियल एनर्जी का जो चेंज है वो हम एयर का यहाँ पर नेग्लिजिबल कंसिडर करते हैं। पोटेंशियल एनर्जी का चेंज नेग्लिजिबल क्यों भैया, डेंसिटी बहुत कम है। यहाँ पर वन पर एयर का पोटेंशियल एनर्जी देख लो, ठीक है, और यहाँ पर एयर के पोटेंशियल एनर्जी देख लो, तो बहुत ज्यादा डिफरेंस आपको देखने को नहीं मिलेगा, because the density of air is very less. तो हमेशा ध्यान रखो पोटेंशियल एनर्जी डिफरेंस भी हम एजम्पशन ले रहे हैं, वैसे तो मिलेगा चेंज तो कुछ ना कुछ मिलेगा ही मिलेगा, मगर क्या है कि हम एक एजम्पशन ले लेते हैं कि भाई potential energy difference will remain zero, potential energy difference will be, difference is negligible, ठीक है। पोटेंशियल एनर्जी डिफरेंस जो होगा, पोटेंशियल एनर्जी डिफरेंस जो होगा वो आपका क्या होने वाला है, नेग्लिजिबल होने वाला है, ठीक है। बाकी हमने क्या बोला कि एयर को हम कैसे ट्रीट करेंगे, आइडियल गैस। एक और यहाँ पर कंडीशन हम लेते हैं, एक और एजम्पशन होता है एजम्पशन नंबर फोर, उसको मैं यहाँ पर लिख देती हूँ, flow is steady, flow is steady, ठीक है। मतलब टाइम के साथ जो है वो वेलोसिटी चेंज नहीं होगी। स्टडी फ्लो का मतलब क्या है, फ्लूइड का जो पैरामीटर्स हैं जैसे वेलोसिटी हो गई, एक्सेलरेशन हो गया, वो टाइम के साथ चेंज नहीं करेगा। ये भी जो एजम्पशन आपने लिया है ना, अभी आप ले लो, जैसे मैं कैलकुलेशन कंप्लीट कराऊंगी फिर मैं डिस्कस करूंगी कि एजम्पशंस के साथ आखिरकार हो क्या रहा है, ठीक है। पहले हम कैलकुलेशन शुरू करते हैं। सबसे पहले हम एग्जैक्ट एनालिसिस कर रहे हैं, तो आप मुझे बताइए कि एयर वन सेक्शन से आ रही है, टू सेक्शन पर मिक्सिंग करेगी, तो हमें जो भी इक्वेशन लगानी है वन और टू पर लगानी है। अगर हम एग्जैक्ट एनालिसिस कर रहे हैं, क्या बर्नौली इक्वेशन लगा सकते हैं? थोड़ा टिपिकल टॉपिक है, बस एक ही घंटा ये टिपिकल है, उसके बाद सब आसानी आसान चीजें दिखाने वाले हैं आपको, उसके बाद सब आसान चीजें आपको दिखाएंगे। आप मुझे बताइए, आंसर करिए इस बात का, क्या यहां पर बर्नौली इक्वेशन लगाई जा सकती है अगर हम एग्जैक्ट एनालिसिस कर रहे हैं? एग्जैक्ट एनालिसिस का मतलब क्या है? Air is considered to be compressible, air is considered to be compressible. Air को हमने to be compressible. Air को हमने कंप्रेसिबल कंसिडर कर लिया है, air is considered to be compressible. क्या बर्नौली लगेगी? हाँ लग सकती है, नहीं लग सकती जी। बर्नौली इक्वेशन के कुछ एजम्पशंस हैं, फ्लो इरोटेशनल हो, इनकम्प्रेसिबल हो, इनविस्किड हो, ठीक है, ये सारे एजम्पशंस जब आप लेते हो तब जाके आपकी बर्नौली एप्लीकेबल होती है। तो आप मुझे बताइए कि अगर यहाँ पर बर्नौली नहीं लग सकती तो बीइंग अ Mechanical Engineer क्या हमारे पास कोई दूसरी एनर्जी कंजर्वेशन इक्वेशन है? हाँ बिल्कुल, बहुत सही बोला, सबने सही बोला कि नहीं लग सकती। तो आप मुझे सोच के बताओ कि अगर यहाँ पर बर्नौली नहीं लग रही है तो कौन सी इक्वेशन लगेगी, बताइए। अरे तो वही लेके तो अनीता जी कर रहे हैं। एयर का इनकम्प्रेसिबल है, वो तो हाईली कंप्रेसिबल है, वही तो बेटा कंसिडर करा है, कंप्रेसिबल ही तो कंसिडर करा है, कंप्रेसिबल ही तो कंसिडर करा है, मास कंजर्वेशन नहीं। ये बिल्कुल सही बच्चा बोला अभी प्रजापति, बहुत ही शानदार जबरदस्त। Steady flow energy equation. Mechanical engineers के पास दो इक्वेशन हैं, एक बर्नौली है जो इनकम्प्रेसिबल फ्लूइड्स के लिए लगती है और एक स्टडी फ्लो एनर्जी इक्वेशन है, क्योंकि देखो हमने यहाँ मान लिया है कि फ्लो स्टडी है, तो यहाँ पर इसीलिए माना है, एजम्पशन यहाँ पर इसी वजह से आया है क्योंकि एक्चुअल में जो फ्लो है वो स्टडी नहीं होता है, मगर कैलकुलेशन करनी है तो स्टडी मानना पड़ेगा। तो जैसे ही आपने कंसिडर करा कि फ्लो आपका स्टडी है तो स्टडी फ्लो एनर्जी इक्वेशन लग गई। अब ये steady flow energy equation compressible incompressible दोनों के लिए एप्लीकेबल है, जनरलाइज्ड इक्वेशन है ये, ठीक है। तो याद रखो from steady flow energy equation लगाते हैं, स्टडी फ्लो एनर्जी इक्वेशन। ये इक्वेशन होती क्या है, फटाफट हम लिख लेते हैं। H one plus V one square by two thousand plus G Z one upon thousand plus Q बराबर H two, H one H two क्या है, इंथैल्पीज है, वी टू स्क्वायर बटे two thousand plus G Z two by thousand plus W, ठीक है। अब मेरी बात बहुत ध्यान से समझना, एजम्पशन क्या लिया है, क्योंकि एयर की डेंसिटी बहुत कम है, पोटेंशियल एनर्जी डिफरेंस जीरो होगा, दोनों को काट दो, ठीक है। दूसरी चीज हमने क्या देखा, रिवर्सिबल एडियाबैटिक प्रोसेस, कोई भी हीट का लेना देना नहीं है, ये जीरो हो जाएगा, ये जीरो हो जाएगा। तीसरी चीज, जब आप एयर फ्यूल का मिक्सचर बना रहे हो तो कोई भी वर्क ट्रांसफर वगैरह नहीं चल रहा है, ये भी क्या हो जाएगा, जीरो बटा सन्नाटा हो जाएगा। चूँकि आपने एयर को आइडियल गैस कंसिडर करा है तो प्रोसेस कुछ भी हो रहा हो, एच वन की जगह क्या लिख सकते हैं, सी पी टी वन लिख सकते हैं, प्लस वी वन square upon two thousand. ध्यान से समझना, एच टू क्या हो जाएगा, सी पी टी टू हो जाएगा plus plus V two square by two thousand. आप मुझे बताओ अगर यहां पर एरिया कम करा गया है तो पॉइंट वन की वेलोसिटी ज्यादा होगी या पॉइंट टू की वेलोसिटी ज्यादा होगी? इस सेक्शन पर वेलोसिटी ज्यादा मिलेगी या फिर इस सेक्शन पर वेलोसिटी ज्यादा मिलेगी? मैक्सिमम वेलोसिटी कहां मिलेगी, वन पर या टू पर, बताइए। अरे it is universal compressible. Universal compressible क्या होता है भाई? एयर कंप्रेसिबल है और कंप्रेसिबल लेके ही कैलकुलेशन कर रहे हैं। वाई कंसीडर का क्या मतलब है भाई? वाई कंसीडर का क्या मतलब है? Air is compressible, we are considering it is a compressible fluid. दिक्कत ही खत्म है, एग्जैक्ट एनालिसिस कर रहे हैं। आपका कहना है कंप्रेसिबल है तो कंसीडर ही क्यों करना है? अरे भाई कैलकुलेशन कर रहे हैं तो मान मान नहीं रहे हैं, कंसीडर ही कर रहे हैं कि भाई एयर कंप्रेसिबल है, है तो है, ले रहे हैं। वन पर नहीं, टू पर मैक्सिमम होगी, एरिया कम हुआ है ना। यहां पर फंडा क्या लगा है, फंडा क्या लगा है कि भाई एरिया कम हो जाएगा, वेलोसिटी बढ़ जाएगी, वेलोसिटी कम होगी तो प्रेशर, वेलोसिटी बढ़ेगी तो प्रेशर कम हो जाएगा, फ्लूइड यहां पर लपक के बाहर निकल आएगा, ठीक है ना, बढ़िया तरीके से फ्लूइड आपका बाहर निकल आएगा। ध्यान से देखिए जरा, अब आपको समझ आ रहा है कि मैम टू पर जो वेलोसिटी होगी बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा होगी कंपैरिजन टू वेलोसिटी वन, इसको नेग्लेक्ट कर सकते हैं, नेग्लेक्ट कर दो। जब आप नेग्लेक्ट कर दोगे तो आपको मिलेगा सी पी टी वन, ये उधर चला जाएगा माइनस का C P T two is equal to the two point पर वेलोसिटी, किसकी वेलोसिटी निकाल रहे हो, एयर की वेलोसिटी निकाल रहे हो, तो ये हो गया बटे टू थाउजेंड, ठीक है। तो यहां से वेलोसिटी ऑफ एयर कितना हो जाएगा, टू थाउजेंड उधर जाएगा, सीपी कॉमन आ जाएगा, तो ये हो गया दो हजार सीपी टी वन भी बाहर ले लो, ठीक है, तो आपको मिल जाएगा one minus T two by T one. Clear है, ठीक है। काइनेटिक एनर्जी भी ज्यादा होगी, सही बात है, बिल्कुल काइनेटिक एनर्जी भी ज्यादा होगी। तो देखो यहाँ पर एयर की वेलोसिटी निकाल ली। अब चूंकि हमने यहाँ पर एजम्पशन ले रखा है, कुछ छोटी छोटी चीजें देखो, रिवर्सिबल एडियाबैटिक का एजम्पशन है, तो ideal gas equation reversible adiabatic के लिए क्या होती है, एक फॉर्मूला ये देखा होगा आपने, T two by T one is equal to the P two by P one की whole power gamma minus one upon gamma. देखा है कि नहीं देखा है? अरे भाई देखा है कि नहीं देखा है, सबने देखा है ना। तो देखो यहाँ पर हम T two by T one की जगह एक फॉर्मूला, एक फॉर्मूला ये आ गया है, टेम्परेचर के टर्म में फॉर्मूला आ गया है, बट अगर टेम्परेचर के टर्म में फॉर्मूला नहीं चाहिए, अगर आपको प्रेशर के टर्म में फॉर्मूला चाहिए, तो वेलोसिटी ऑफ एयर कितना हो जाएगा, सुनियो सुनियो ध्यान से, ठीक है, कितना हो जाएगा, under root दुई हजार C P T one one minus T two by T one की जगह क्या रख देंगे, P two by P one की whole power gamma minus one upon gamma. एक फॉर्मूला ये आ गया, ठीक है। engineering मैथ्स अभी एक बैच आएगा उसमें मेरा शुरू होने वाला है, बट IT पर तो अभी नहीं होगा। अब देखो जरा एक चीज समझो, एक फॉर्मूला और आपने देखा होगा, पी वन वी वन की पावर गामा बराबर पी टू वी टू की पावर गामा, ठीक है। अगर हम इसको स्पेसिफिक वॉल्यूम मान लें तो स्पेसिफिक वॉल्यूम क्या होता है, वन बाई डेंसिटी के बराबर होता है। तो हमें मिलेगा P one upon rho one की power gamma is equal to the P two upon rho two की पावर गामा, ठीक है। तो यहां से देखो जरा P two by P one कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा rho two by rho one की होल पावर गामा। अब बात समझ आ रही है, अब बात समझ आ रही है कि दोनों पॉइंट पर एयर की डेंसिटी चेंज हो रही होगी, चेंज हो रही होगी। क्यों? क्योंकि एयर कंप्रेसिबल है। सेक्शन वन पर डेंसिटी रो वन मिलेगी, सेक्शन टू पर डेंसिटी कितनी मिलने वाली है, रो टू मिलने वाली है। तो एक फॉर्मूला आप यहां पर और बना सकते हो, अगर डेंसिटी के टर्म में जरूरत पड़ जाए तो आप लिख लेना velocity of air is equal to the under root two thousand C P T one one minus rho two by rho one की होल पावर गामा रखोगे, गामा गामा कट जाएगा तो ये हो जाएगा गामा माइनस वन, ठीक है जी। So this is the complete study of velocity. अब एक बार आपने वेलोसिटी निकाल ली, देखो जरा ध्यान से समझो, मास फ्लो रेट निकालना है, वेलोसिटी पता है, यहाँ का डायामीटर कितना लिया है वेंचुरी के पास का, डीए, तो एरिया निकाल सकते हैं, हाँ मैम निकाल सकते हैं, जैसे उसका निकाला था वैसे इसका निकाल लीजिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। एरिया कितना हो जाएगा, जिस क्रॉस सेक्शन से एयर पास हो रही है उसका एरिया कितना हो गया, पाई बाई फोर डीए का स्क्वायर हो गया। तो मास फ्लो रेट निकालने में अब क्या जा रहा है, mass flow rate of the air होगा डेंसिटी ऑफ एयर, ठीक है, क्रॉस सेक्शनल एरिया, ठीक है, इसी के साथ यहां पर क्या रखेंगे, velocity of air, cross sectional area of the air and velocity of air, ठीक है। यहां पर सारी चीजें आप पुट कर सकते हो, यहां पर सारी चीजें आप पुट कर सकते हो, वट एवर यू वांट, आराम से सारी चीजें रखो, आपको आपका आंसर मिल जाएगा। Mass flow rate of the air आपकी किस किसके बराबर हो जाएगी, रो ए के बराबर, डेंसिटी ऑफ एयर के बराबर, sorry cross sectional area of the air के बराबर, ये हो गया two thousand C P T one, one minus, मैं प्रेशर के टर्म में रख देती हूँ, बाकी आपको किसी दूसरे के टर्म में चाहिए तो आप रख सकते हो। जनरली आपको प्रेशर वाली इक्वेशन सबसे ज्यादा देखने को मिलेगी, gamma minus one upon gamma, ये आ गया mass flow rate of the air. आप मुझे बताइए, अगर कंप्रेसिबल एयर है हमारी तो क्या हम एयर फ्यूल रेशियो निकाल सकते हैं?
बताइए जरा, क्या एयर फ्यूल रेशियो निकाला जा सकता है? यस और नो में जवाब दीजिए, कोई भी फालतू नहीं बैठेगा, सब इन्वॉल्व होंगे सेशन के अंदर। जल्दी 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 बताइए, ज्यादा टाइम ना लगाइए, ठीक है। और इसी के साथ साथ क्या हम ये कह सकते हैं कि यहां पर भी मास फ्लो रेट में क्या करना चाहिए, करेक्शन करना चाहिए। यहां पर भी क्या लगा देना चाहिए, सीडीए लगा देना चाहिए, जो कि क्या होगा, कोएफिशिएंट ऑफ डिस्चार्ज, ठीक है। अब एयर को अगर आप कंप्रेसिबल कंसिडर करके कैलकुलेशन करोगे, नो डाउट आपको बहुत ही एग्जैक्ट आंसर मिलेगा। मगर इस एग्जैक्ट आंसर में समस्या ये भी है कि जो डेंसिटी चेंज हो रही है उसकी वजह से आपको कंप्रेसिबल फ्लूइड फ्लो वाला पूरा कंसेप्ट समझ आना चाहिए, तब जाके आप ये कैलकुलेशन कर पाओगे। That will be little difficult. अगर हम यहाँ पर एक और छोटा सा कंडीशन कंसिडर कर लें कि हमारी जो डेंसिटी है वो चेंज नहीं हो रही है, तो हम क्या कर सकते हैं, क्या अप्रोक्सीमेट एनालिसिस कर सकते हैं? ध्यान से सम-, समझना मेरी बात, मैंने ये नहीं बोला मैं एग्जैक्ट एनालिसिस एकदम एग्जैक्ट आंसर निकाल दूं, मगर हाँ अगर मैं डेंसिटी को कांस्टेंट कंसिडर कर लूं, एयर को इनकम्प्रेसिबल कंसिडर कर लूं, तो क्या अप्रोक्सीमेट आंसर निकाला जा सकता है? बताइए, क्या अप्रोक्सीमेट आंसर निकाला जा सकता है? क्वेश्चन कैसे आते हैं? फॉर्मूला, सिर्फ डब्बे याद करने हैं, सारे डब्बे ऑलमोस्ट हर जगह आपसे पूछे गए, ठीक है। फॉर्म क्वेश्चन नहीं देगा, न्यूमेरिकल नहीं देगा, डब्बे पूछेगा। तो हम यहाँ पर दूसरी तरह की एनालिसिस, अब लास्ट एनालिसिस है, लास्ट कैलकुलेशन है, इसके बाद सारी कैलकुलेशन खत्म हो जाएंगी, ठीक है जी। तो डरने का नहीं। अप्रोक्सीमेट हम क्या करते हैं, एक अप्रोक्सीमेट एनालिसिस भी कर ही लेते हैं, जिसमें हम क्या करेंगे, air is considered to be incompressible, air is considered considered to be incompressible, ठीक है, air is considered to be incompressible. इसका जॉब लोकेशन कहाँ रहेगा, किसका जॉब लोकेशन, किसका जॉब लोकेशन कहाँ रहेगा भाई? देखो अप्रोक्सीमेट एनालिसिस में हमने एयर को इनकम्प्रेसिबल ट्रीट कर लिया, तो सिंपल सी बात है यहाँ पर अब बर्नौली लग जाएगी, तो सीधा बर्नौली लगाओ, कोई टेंशन ही नहीं है। आपको बर्नौली इक्वेशन लगानी है वन और टू पॉइंट पर, P one upon rho g, density of air रखना, plus V one square upon two g, plus हो जाएगा कितना, Z one is equal to the P two upon density of air into g plus V two square upon two G plus Z two. मैंने आपसे पहले ही बोला है कि पोटेंशियल वाली जो एनर्जी है उसे नेग्लेक्ट कंसिडर करके चलो। टू पर वेलोसिटी ज़्यादा है as comparison to the velocity at point one, इसको जीरो मान सकते हैं। तो हमको यहाँ पर मिल जाएगा V two square upon two G. इसके साथ साथ मैं इसको इधर भेज देती हूँ तो मुझे मिलेगा P one minus P two upon density of air into G. अब मैं क्या करूंगी, जी से जी काट दूंगी और सीधा we to क्या है, velocity of air at section two, ये हो जाएगा under root two times of P one minus P two upon density of air. खत्म हो गई बात, ठीक है। मास फ्लो रेट निकाल लेते हैं, mass flow rate of the air निकाल लेते हैं, density of air cross sectional area into velocity of air, इसमें वैल्यू पुट कर दो तो आपको mass flow rate of the air का फॉर्मूला मिल जाएगा। क्या मिलेगा, density of air cross sectional area for the air under root velocity कितनी निकाली है, two times of P one minus P two upon density of air. अब आप देख सकते हो यहां पर जो फॉर्मूला बेटा आएगा, दो फॉर्मूला निकालेंगे अपन लोग, ठीक है। अब देखो rho A upon under root A, फिर से यहां पर चीज सेम बन रही है, तो ये हो जाएगा under root two times of density of air P one minus P two, ठीक है। ये तो ये तो आइडियल कंडीशन आ गई। एक्चुअल में आपको क्या करना पड़ेगा, एक्चुअल में आपको यहाँ पर सी डी ए इंट्रोड्यूस कराना पड़ेगा, फिर एरिया हो गया under root two times of rho A, साथ में हो जाएगा P one minus P two. Clear हो गया? वो तो डिपेंड करता है आपको डिपार्टमेंट क्या मिलता है, हर डिपार्टमेंट अलग अलग लोकेशन पर है, उसके बेसिस पर आपको देखने को मिलती हैं चीजें, ठीक है। चलो, so this is the complete calculation. तो अप्रोक्सीमेट एनालिसिस में आपने देखा कि बहुत आसानी से हमने मास ऑफ द एयर निकाल लिया है। अब हम अप्रोक्सीमेट एनालिसिस के बेसिस पर एयर फ्यूल रेशियो बनाते हैं, ध्यान से देखना जरा, ठीक है। एयर फ्यूल रेशियो, मैं यहां पर मास ऑफ द एयर रख रही हूं, C D A A A under root two times of density of air P one minus P two. Mass of the fuel हमने कितना निकाला था बेटा, C D F A F under root, देखो जरा फिर से दिखा देती हूं, मैं तो लिख दूंगी, तुम लोग कहोगे कहां से आ गया। मास ऑफ द एयर निकाल लिया है, मास ऑफ द फ्यूल पर फोकस करो, C D F A F two times of rho F P one minus P two minus rho F G into Z, ठीक है। तो वही हम यहाँ पर रखने वाले हैं, वही हम यहाँ पर रखने वाले हैं, two times of rho F P one minus P two minus rho F G Z, ठीक है। तो ये हमको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, कुछ कटेगा तो है नहीं, तो आप यहाँ पर क्या कर सकते हो, फाइनल एक्सप्रेशन बना सकते हो, सिर्फ under root two under root two cut जाएगा, तो ये आ जाएगा एयर फ्यूल रेशियो बराबर सी डी ए। ध्यान से समझना मेरी बात, क्या आ गया, एक ये फाइनल एक्सप्रेशन खूब पूछा गया है, इसको तो याद रखना ही रखना है, बाकी कुछ याद रखो चाहे ना रखो। ये हो जाएगा density of air P one minus P two, C D F A F under root density of fuel P one minus P two minus rho F G into Z. ये आ गया। अगर आप यहां पर नोजल टिप हाइट को नेग्लेक्ट कर दो, ठीक है, यहां पर क्या कर दो, नेग्लेक्ट कर दो, neglect, neglect nozzle tip height, nozzle tip height. अगर यहां पर नोजल टिप हाइट को नेग्लेक्ट कर दिया तो क्या बनेगा एयर फ्यूल रेशियो। कई बार पूछता है after considering negligible nozzle tip height what is the air fuel ratio that is created by the carburettor. अगर नोजल टिप हाइट को नेग्लेक्ट कर दें तो एयर फ्यूल रेशियो का क्या फॉर्मूला आपको देखने को मिलेगा। ये Z zero हो गया, जैसे ही ये Z बेटा जीरो होगा, देखो under root P one minus P two, under root P one minus P two भी कट जाएंगे, क्या बचेगा, C D A C D F, A A A F, rho A rho F under root में क्या बचेगा, देखो जरा, C D A C D F, cross sectional area A A, cross sectional area A F, under root density of air divide by density of the fuel. खूब सवाल पूछे गए हैं इससे, इवन ये फॉर्मूला खूब पूछा गया, जिसमें जिसमें मैं स्टार बना रही हूँ सुपर डुपर हिट फॉर्मूलाज हैं, खूब क्वेश्चन बनते हैं, आपको ध्यान रखना है। यहां तक किसी को कोई दिक्कत परेशानी समस्या क्लियर हो गया? पहले ये बताइए कार्बोरेटर कैसे काम करता है और किस तरीके से वो एयर फ्यूल रेशियो बना के देता है, किस तरीके से एयर फ्यूल रेशियो मिक्सचर बना के देता है, समझ आया? जल्दी से बताओ, हाँ ना में जवाब दो, हाँ और ना में बेटा जवाब दीजिए, जल्दी से जल्दी से जल्दी से। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। अब सुनो मेरी बात, अब सुनो मेरी बात, ये सारी कैलकुलेशन हम तब कर पाए हैं जब हमने फ्लो को स्टडी माना, रिवर्सिबल एडियाबैटिक माना, एयर को आइडल गैस ट्रीट करा, काफी सारी चीजें हमने करी, तब जाके हम ये चीजें कर पाए। अच्छा, ये जो स्टडी कंडीशन मानी है ये काफी इंपॉर्टेंट कंडीशन है, क्योंकि इसकी वजह से हम स्टडी फ्लो एनर्जी इक्वेशन लगा पाए, ठीक है। अगर हम ये नहीं मानते यही तो समझाने जा रहे हैं अनीता जी, इंतजार करिए थोड़ा सा, तब आपको क्लियर क्लैरिटी मिलेगी, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम स्टडी नहीं मानते तो क्या होता, स्टडी फ्लो एनर्जी इक्वेशन नहीं लगा पाते, तब कैलकुलेशन और डिफिकल्ट हो जाती। अब ये जो स्टडी फ्लो आपने माना है ये कहाँ कहाँ पर एप्लीकेबल हो जाएगा, पहले तो एजम्पशंस को समझने की कोशिश करो। कार्बोरेटर क्यों विलुप्त हो गया, क्या कमियां थी कार्बोरेटर में, ये सारी चीजें हमको यहाँ पर समझनी है, ठीक है। अभी मैं अपनी एक्चुअल रिक्वायरमेंट्स आपको शो करूंगी तो आपको समझ आ जाएगा कि कार्बोरेटर तो भाई यहाँ पर टिक ही नहीं सकता जिस हिसाब से हमारी रिक्वायरमेंट है। तो एक चीज समझो कि अगर हमें स्टडी फ्लो चाहिए, इसका मतलब है फ्यूल कंटिन्यूअसली सिस्टम के अंदर आता रहे, फ्यूल कंटिन्यूअसली सिस्टम के अंदर आता रहे। टू स्ट्रोक engine में ये कुछ हद तक चल जाएगा, मल्टी सिलेंडर engine में ये कुछ हद तक चल जाएगा। क्यों? क्योंकि देखो मल्टी सिलेंडर engine को अगर आप यहाँ पर देखोगे तो मल्टी सिलेंडर engine में फ्यूल अगर यहाँ से सप्लाई हो रहा है मान लो, ठीक है, फ्यूल अगर यहाँ से, अगर ये सिलेंडर को फ्यूल नहीं दे रहा होगा तो इस सिलेंडर को फ्यूल दे रहा होगा, इसमें नहीं दे रहा होगा तो इसके आगे वाला जो सिलेंडर होगा उसमें हो सकता है फ्यूल जा रहा हो। तो मल्टी सिलेंडर engine के अंदर हम स्टडी फ्लो की कंडीशन कुछ हद तक कंसिडर कर सकते हैं कि भाई फ्यूल आ रहा होगा कंटिन्यूअसली, कंटिन्यूअसली फ्यूल हमारा फ्लो कर रहा होगा, स्टडी की कंडीशन होगी, फ्यूल आता जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से आएगा, जलेगा, एग्जॉस्ट जाएगा, इसको दे रहा होगा, जिस समय ये हमारा पावर स्ट्रोक दे रहा होगा या फिर ये कंप्रेशन कर रहा होगा तो उस समय यहाँ सक्शन चालू कर देंगे, यहाँ पर भी पावर स्ट्रोक चल रहा होगा, कंप्रेशन चल रहा होगा तो नेक्स्ट सिलेंडर में सक्शन शुरू हो जाएगा और उस समय पर हम एयर फ्यूल के मिक्सचर को कहीं ना कहीं किसी ना किसी सिलेंडर में प्रोवाइड ही कर रहे होंगे। मगर एक चीज सोच के देखो, अगर मैं फोर स्ट्रोक सिंगल सिलेंडर की बात करूं तो क्या वहां पर स्टडी फ्लो की कंडीशन लगेगी? फोर स्ट्रोक सिंगल सिलेंडर की अगर मैं बात करूं, टू स्ट्रोक की मत बात करो, फोर स्ट्रोक की सीधा बात करो, क्या वहां पर स्टडी फ्लो की कंडीशन लग पाएगी? आप बोलोगे कि ma'am how is it possible? Suction के टाइम पे मैम एयर फ्यूल का मिक्सचर अंदर सिलेंडर के डाल देंगे, मगर उसके बाद तो कुछ हद तक इंतजार करना पड़ेगा, जब तक वो कंप्रेस नहीं हो जाता, वो एक्सपैंड नहीं हो जाता, वो एग्जॉस्ट नहीं हो जाता, उसके बाद ही तो फिर से फ्यूल सप्लाई आप करने वाले हो। तो वहां पर स्टडी कैसे हो गया? वो तो अनस्टडी की कंडीशन हो गई, आप कंटिन्यूअसली फ्यूल सप्लाई कर ही नहीं पा रहे हो। बात समझ आ रही है कि नहीं आ रही है? तो कार्बोरेटर में एक तो ये समस्या आपने देखी कि भाई एजम्पशन किस हद तक वैलिड है, तो हमने देखा कि जो एजम्पशन है ये टू स्ट्रोक या फिर मल्टी सिलेंडर engine में तो लग जाएंगे, but it will create a problem in a four stroke single cylinder engine. Four stroke single cylinder engine में ये प्रॉब्लम करने वाले हैं, ठीक है, ये चीज समझ आ गई। अब सुनो मेरी बात, मैंने आपको बताया कि कार्बोरेटर जो है वो एक uniform air fuel mixture provide करेगा। यूनिफॉर्म एयर फ्यूल मिक्सचर, क्या आपको हर समय यूनिफॉर्म एयर फ्यूल मिक्सचर की जरूरत पड़ती है? सोचो इसके बारे में, इसके बारे में थोड़ा फील करने की कोशिश करो। क्या आपको हर समय यूनिफॉर्म एयर फ्यूल मिक्सचर की जरूरत पड़ती है?
भाई आपकी गाड़ी रात भर से खड़ी है, आपकी गाड़ी रात भर से खड़ी है, सुबह आपने गाड़ी को स्टार्ट करा तो उस समय पर क्या होगा, इनलेट वॉल्व, इनलेट मैनिफोल्ड, ये सब क्या होंगे, ठंडे पड़े होंगे। अगर ये सब ठंडे पड़े होंगे तो उस समय पर जो मिक्सचर अंदर आएगा उसको क्या करना है, एयर फ्यूल के मिक्सचर को अंदर आना है। उस समय रिच मिक्सचर की जरूरत है। बताऊंगी क्यों रिच मिक्सचर की जरूरत है। अगर आप क्रूजिंग मोड में हो, क्रूजिंग मोड का मतलब आप हाईवे पर हो और एक कांस्टेंट वेलोसिटी से आगे चल रहे हो, उस समय पर एयर फ्यूल मिक्सचर की रिक्वायरमेंट अलग है। कहीं सर्दी में फंस गए, कश्मीर की पहाड़ियों में फंस गए, ठंडा है खूब, कोल्ड स्टार्टिंग करनी है, अब कार्बोरेटर तो यूनिफॉर्म मिक्सचर दिए पड़ा है, दिए पड़ा है, दिए पड़ा है। आप कह रहे हो भैया यूनिफॉर्म नहीं चाहिए, इस समय गाड़ी मेरी ठंडी पड़ी है, सर्दी सर्दी का दिन है, कोल्ड स्टार्टिंग है, यहाँ पर तो हमें मिक्सचर में वेरिएशन चाहिए, ज्यादा से ज्यादा फ्यूल डालो तो हम गाड़ी को शुरू कर पाए, स्टार्ट कर पाए। चोक खींचते हो कि नहीं खींचते हो? चोक की जरूरत ज्यादातर सर्दियों में पड़ती है, जो स्कूटी में, गाड़ियों में, बाइक्स में चोक लगी होती है। आप चोक खींचते हो, रिच मिक्सचर प्रोवाइड हो जाता है, गाड़ी स्टार्ट हो जाती है। सर्दियों में सबसे ज्यादा प्रॉब्लम होती है जिसे हम कोल्ड स्टार्टिंग बोलते हैं। अगर आप गाड़ी एक्सेलरेट कर रहे हो तो अलग एयर फ्यूल मिक्सचर की जरूरत है। आप बताइए इतना झंझटी काम, इंपॉर्टेंट काम ये कार्बोरेटर कर पाएगा? क्या ये कार्बोरेटर इतना फ्लक्चुएशन एयर फ्यूल के मिक्सचर में दे पाएगा? कभी रिच मिक्सचर दे दे, कभी लीन दे दे, कभी स्टॉक्योमेट्रिक दे दे, क्या ये कर पाएगा कार्बोरेटर? सोचो इसके बारे में, सोचिए सोचिए सोचिए। मैं आपको प्रैक्टिकल रिक्वायरमेंट्स दिखा देती हूँ एयर फ्यूल की, requirements of air fuel ratio, ठीक है, requirements of air fuel ratio, ठीक है, ध्यान से समझिएगा बेटा। एयर फ्यूल रेशियो, अगर आप पूरी IC engine में सारे फंक्शंस को ऑब्जर्व करोगे, सारे फंक्शंस इन द सेंस हम गाड़ी शुरू करते हैं, एक्सेलरेट करते हैं, हम क्रूजिंग मोड पर जाते हैं, मतलब कांस्टेंट वेलोसिटी से भी चलते हैं, हम ठंड में भी गाड़ी शुरू करते हैं, बहुत सारी चीजें। कई बार ऐसा होता है कि गाड़ी को हमने स्टार्ट करके छोड़ दिया, कोई लोड नहीं है, गाड़ी ऑन है, मतलब IC engine आपका वर्क कर रहा है, नो लोड पर भी कई बार हम गाड़ी यूज करते हैं, ठीक है। तो बहुत सारे हमारे पास क्या है, ऑप्शंस हैं। तो कुछ ऑप्शंस ऐसे हैं जो हमारे स्टडी कहलाते हैं, ठीक है, स्टडी कहलाते हैं। कुछ ऐसे होते हैं जो आपके अनस्टडी होते हैं, कुछ ऐसे होते हैं जो आपके क्या होते हैं, अनस्टडी होते हैं। सबसे पहले हमें रिक्वायरमेंट्स को समझना पड़ेगा कि स्टडी ऑपरेशंस क्या है और अनस्टडी ऑपरेशंस क्या है ना, फिर आप समझ पाओगे। तो कुछ आपके हो गए स्टडी ऑपरेशंस और कुछ आपके हो गए अनस्टडी, इसको हम लोग ट्रांजिशन भी बोलते हैं, अनस्टडी ऑपरेशंस।
operations. Steady operations में आपको क्या क्या देखने को मिलेगा, देखो आइडलिंग होती है, ठीक है, अभी सब समझ आ जाएगा, एकदम चमक जाएगा, टेंशन मत लेना, बस थोड़ा समय दो मुझे, ठीक है। आइडलिंग होती है, और क्या होता है, क्रूजिंग, ठीक है ना, आइडलिंग होती है, और क्या होता है, क्रूजिंग होती है। क्रूजिंग के अलावा क्या, मैक्सिमम पावर, कभी-कभी गाड़ी से हमें क्या चाहिए, मैक्सिमम पावर चाहिए, तो मैक्सिमम पावर होती है, मैक्सिमम पावर, ठीक है, मैक्सिमम पावर। ये तो कुछ ऐसी कंडीशन है जो स्टडी है, आपको रेगुलर बेसिस पर चाहिए ही चाहिए, मतलब लॉन्ग टर्म बेसिस पर चाहिए ही चाहिए, मैक्सिमम पावर हो गई, ठीक है। फिर उसके बाद अनस्टडी मतलब कुछ ट्रांजिशन भी होता है, जैसे आप गाड़ी शुरू करते हो तो स्टार्टिंग बोल सकते हैं, स्टार्टिंग हो गई, ठीक है, स्टार्टिंग हो गई। और दूसरा आपका क्या कहलाता है, एक्सेलरेटिंग, एक्सेलरेटिंग। तो ये आपके पास क्या है, कुछ रिक्वायरमेंट्स हैं जिसमें आपको अलग-अलग प्रकार का एयर फ्यूल मिक्सचर चाहिए, यूनिफॉर्म नहीं चाहिए, कार्बोरेटर यही काम नहीं कर पा रहा था। तो सबसे पहले हम आपकी रिक्वायरमेंट्स को आपके साथ डिस्कस करते हैं, बात करते हैं आइडलिंग की। क्या आप मेरी मदद कर सकते हो, what is idling, what is idling, जल्दी से मुझे बताइए, कोई बच्चा ऐसा जो बता पाए आइडलिंग क्या होता है, जल्दी से जल्दी से बताओ भाई, कोई मेरी मदद कर पाए तो बेटर है, वरना कोई बात नहीं, ठीक है। तो ये हमारा क्या हो गया बेटा, पिस्टन सिलेंडर अरेंजमेंट हो गया। ध्यान से देखिए, यहाँ पर क्या लगा होगा, यहाँ पर इनलेट वॉल लगा होगा, एग्जॉस्ट वॉल लगा होगा, इसी के साथ साथ यहाँ पर क्या लगा होगा, इनलेट मैनिफोल्ड लगा होगा। इसी इनलेट मैनिफोल्ड में यहाँ पर क्या लगा होगा, यहाँ पर आपका थ्रोटल वॉल लगा होगा, है कि नहीं, यहाँ पर आपका थ्रोटल वॉल लगा होगा, इस तरीके से यहाँ पर आपका थ्रोटल वॉल लगा होगा, और इसी थ्रोटल वॉल के थ्रू आपका क्या आएगा, एयर प्लस फ्यूल का मिक्सचर आने वाला है, एयर प्लस फ्यूल का मिक्सचर यहाँ पर आने वाला है। अब इस थ्रोटल वॉल की मैक्सिमम पोजीशन क्या होने वाली है आप जानते हो मैम, जब इस रास्ते में इस तरीके से थ्रोटल वॉल हो जाएगा तो मैक्सिमम एयर फ्यूल मिक्सचर अंदर आने वाला है। एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड भी इस तरीके से बना के छोड़ देते हैं, यहां से फिर एग्जॉस्ट गैसेस बाहर निकल जाएंगी। बताइए व्हाट इज आइडलिंग, आइडलिंग क्या है बताइए। Speed is minimum, no load condition, no load condition is very good answer, जो आप सभी लोगों ने बहुत बढ़िया जवाब दिया, ठीक है। Running engine running at no load, सीधा लिख दो engine, या ऐसे थोड़ा डेफिनेशन बना के इसको लिख देते हैं, बेटर रहेगा। Running the engine with no load, ठीक है, running the engine with no load, ठीक है। इस पर्टिकुलर टाइम पर अगर आप थ्रॉटल वॉल्व की ओपनिंग देखोगे तो थ्रॉटल वॉल्व की ओपनिंग कितनी होती है, मात्र 0 से 20% थ्रॉटल वॉल्व आपका ओपन होता है, ठीक है। थ्रॉटल ओपनिंग की अगर हम बात करें, थ्रॉटल ओपनिंग कितनी होती है यहाँ पर, मतलब थ्रॉटल ओपनिंग अगर आप देखोगे तो थ्रॉटल ऑलमोस्ट क्लोज्ड है, 0% से लेकर 20% तक आपका यहाँ पर थ्रॉटल वॉल्व जो होता है वो आपका खुला होता है। आप क्लियरली समझ सकते हो ऑलमोस्ट थ्रॉटल आपका क्या है यहाँ पर क्लोज ही आपको देखने को नजर आने वाला है, ठीक है। तो ये बात हो गई कि 0% से लेकर 20% थ्रॉटल आपका क्या होगा, ओपन होने वाला है। अब देखो होता क्या है, आपको पता है कि अगर थ्रॉटल वॉल्व लगा है तो थ्रॉटल वॉल्व के थ्रू क्या होगा, थ्रॉटलिंग प्रोसेस होगा। क्या आपने बेसिक थर्मोडायनेमिक्स में पढ़ा है कि अगर थ्रॉटलिंग प्रोसेस होता है तो प्रेशर क्या होता है, बढ़ता है या घटता है, जल्दी से मुझे बताइएगा। थ्रॉटलिंग अगर कराते हो तो प्रेशर बढ़ जाता है कि घट जाता है, ठीक है। Thank you very much Abhiraj ji, जल्दी ही सिविल की क्लासेस आएंगी। एटीन्थ ऑफ सितंबर को मैं आऊंगी फ्लूइड मैकेनिक्स के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस लेके, लास्ट 10 इयर्स के, फिर अपन लोग मजे करेंगे, ठीक है। एंड थैंक यू mechanical की क्लास में आने के लिए। कार्बोरेटर कहाँ रहेगा, देखो ये यहाँ पर, इसके बाहर यहाँ पर पूरा कार्बोरेटर ही लगा होने वाला है, यहाँ पर आपका पूरा कार्बोरेटर ही लगा होगा, कार्बोरेटर ही लगा होगा, ठीक है। यहाँ पर इनलेट मैनिफोल्ड से पहले बेटा क्या होगा, मतलब यहीं पर आपका कार्बोरेटर लगा होगा। देखो थ्रॉटल वॉल यहीं पर तो लगा है, तो इनलेट मैनिफोल्ड के पास ही आपका कार्बोरेटर सेट होगा, ठीक है। प्रेशर डिक्रीज हो जाएगा। तो क्या आप मानते हो जैसे ही इस थ्रॉटलिंग वॉल के थ्रू एयर फ्यूल का मिक्सचर अंदर आएगा तो यहाँ का प्रेशर डिक्रीज हो जाएगा और प्रेशर क्या हो जाएगा, लेस देन एटमॉस्फेरिक प्रेशर हो जाएगा, क्योंकि बाहर तो एटीएम था ही, अब यहां पर आया तो pressure less than P ATM हो गया, जिसके कारण से पता है क्या होता है, यहां पर जो एयर फ्यूल का मिक्सचर होगा, मतलब कंबशन होने के बाद जब एग्जॉस्ट हो रहा होगा उस समय आपको पता है मैंने आपको वॉल्व ओवरलैपिंग बताया था, याद है ना वॉल्व ओवरलैपिंग, सब भूल गए हो के वॉल्व ओवरलैपिंग बताया था ना, वॉल्व टाइमिंग डायग्राम में वॉल्व ओवरलैपिंग, एग्जॉस्ट के टाइम पर एग्जॉस्ट वॉल्व भी खुला होता है और कुछ डिग्री तक इनलेट वॉल्व भी खुला होता है। तो यहां पर आपको एक छोटी सी समस्या देखने को मिलती है कि एग्जॉस्ट के टाइम पर यहां पर क्या होता है, कुछ एग्जॉस्ट गैसेस इसके अंदर भी भागने लगती हैं बिकॉज ऑफ लो प्रेशर। कुछ एग्जॉस्ट गैसेस इधर से तो निकल ही रही है बेटा, ये तो आपका एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड है ही, यहां तो कोई समस्या है नहीं, मगर कुछ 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 एग्जॉस्ट गैसेस उधर भी जाएंगे।
ये समस्या किस समय पर आ रही होगी? इनलेट वॉल्व भी जब ओपन होगा, एग्जॉस्ट भी ओपन होगा। मैंने आपको लिखवाया था वॉल्व ओवरलैपिंग होती है, वॉल्व ओवरलैपिंग। तो जैसे ही ये एग्जॉस्ट गैसेस इसके अंदर जाएंगी तो आप मुझे बताइए कि ये जो एयर फ्यूल मिक्सचर है क्या ये डाइल्यूट होगा कि नहीं होगा? आप मुझे बताइए डाइल्यूशन होगा कि नहीं होगा? ये डाइल्यूट हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? कि भैया एयर फ्यूल मिक्सचर में एग्जॉस्ट गैसेस मिक्स हो गई हैं, एयर फ्यूल मिक्सचर में क्या हो गया है, एग्जॉस्ट गैसेस मिक्स हो गई हैं। समझ, समझ आ रहा है कि नहीं आ रहा है? डाइल्यूशन होगा कि नहीं होगा एयर फ्यूल मिक्सचर का? तो यहां पर हमें क्या करना पड़ेगा, जो एग्जॉस्ट गैसेस हैं उनमें पहले से कुछ अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन होगा। जो एग्जॉस्ट गैसेस हैं उनमें पहले से कुछ अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन होगा। तो हमको यहां पर क्या करना पड़ेगा कि जिस समय पर आइडलिंग प्रोसेस हो रहा होगा IC engine में, आप रिच मिक्सचर प्रोवाइड कराओ। क्यों रिच मिक्सचर प्रोवाइड करो? क्योंकि जैसे ही रिच मिक्सचर यहां थ्रॉटल वॉल्व से थ्रॉटलिंग प्रोसेस करता हुआ आगे बढ़ेगा तो कुछ एग्जॉस्ट गैसेस जाके उससे हाई हेलो करने लगेंगी, जिनके पास ऑलरेडी ऑक्सीजन की मात्रा है। तो वो जो एक्स्ट्रा रिच मिक्सचर आप प्रोवाइड करोगे उसको एग्जॉस्ट गैसेस से ऑक्सीजन मिल ही जाएगी, तो वहां पर बर्निंग आपकी प्रॉपर तरीके से कंप्लीट हो जाएगी, कंबशन जो है वो प्रॉपर तरीके से कंप्लीट हो जाएगा। आपसे सवाल क्या पूछेगा, ड्यूरिंग आइडलिंग प्रोसेस आप कौन सा मिक्सचर प्रोवाइड कर रहे हो, lean mixture, rich mixture, stoichiometric mixture? बताइए, आंसर करिए। ड्यूरिंग आइडलिंग कौन सा मिक्सचर आप प्रोवाइड कर रहे हो? क्या पूछेगा? ड्यूरिंग आइडलिंग, ड्यूरिंग आइडलिंग कौन सा मिक्सचर? रिच मिक्सचर, बहुत ही बढ़िया, rich mixture is provided, rich mixture is provided. क्यों करा, क्यों ऐसा करा? Because, because exhaust gases already, because exhaust gases already have some amount of oxygen, some amount of oxygen, because exhaust gases already have some amount of oxygen. तो रिच मिक्सचर अगर आप प्रोवाइड करा रहे हो तो कितना रिच मिक्सचर यहां पर प्रोवाइड कराते हैं, एक रेंज याद कर लियो, ठीक है। यहां पर जो हम एयर फ्यूल मिक्सचर दे रहे हैं वो रिच है, और रिच में कितना है, 12 से लेकर 12.5 तक हम यहां पर प्रोवाइड कराते हैं, ठीक है। So this is the complete condition for the idling, clear है।
12 से लेकर 12.5 तक हम यहाँ पर प्रोवाइड कराते हैं। Now let's talk about the second requirement, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, क्रूजिंग, ठीक है ना। दूसरा हमारा क्या है, क्रूजिंग है। चलो क्रूजिंग को डिस्कस करते हैं, ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। क्रूजिंग, क्रूजिंग के बारे में बताइए जरा, किसी को कुछ पता हो तो, व्हाट इज क्रूजिंग? आइडलिंग का तो चलो आप लोगों ने बढ़िया बताया, क्रूजिंग के बारे में बताइए, जल्दी से आंसर करिए। क्रूजिंग को भी डिस्कस कर लेते हैं। व्हाट इज क्रूजिंग? क्रूजिंग किसे बोलेंगे? हम्म, बहुत ही बढ़िया, ठीक है। अरे भाई कल engine इमिशन डिस्कस करा था अनीता जी, आपको मैंने बताया था कि आपके एग्जॉस्ट में क्या-क्या चीजें होती हैं, अनबर्न्ड हाइड्रोकार्बन्स भी होते हैं, ऑक्सीजन भी होता है, एसओएक्स भी होता है, एनओएक्स भी होता है, सबके चांसेस हैं। आप गारंटी नहीं ले सकते कि ऑक्सीजन नहीं बचेगा, सारा ऑक्सीजन खत्म हो ही जाएगा, बचता है ऑक्सीजन, ठीक है। कांस्टेंट स्पीड कंडीशन, बहुत ही बढ़िया। तो यहाँ पर हम क्या बोल सकते हैं पता है क्रूजिंग को? क्रूजिंग को बोल सकते हैं कि ये एक स्टडी ऑपरेशन है जिसमें हम बेस्ट फ्यूल इकोनॉमी गेन करते हैं, ठीक है ना। It is a, it is a study operation, it is a study operation, study operation, ठीक है, in which we will get, we will get, we will get best fuel economy, we will get best fuel economy, ठीक है। क्रूजिंग के टाइम पर हमें क्या मिलेगा, बेस्ट फ्यूल इकोनॉमी मिलेगा। कितनी थ्रॉटल ओपनिंग आपको यहाँ पर देखने को मिलती है, या वहाँ पर क्या थी, 0 से लेकर 20%, यहाँ पर याद रखिए 20% टू 80% थ्रॉटल ओपनिंग आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी, 20% टू 80% थ्रॉटल ओपनिंग, ठीक है, 20% टू 80% यहाँ पर थ्रॉटल ओपनिंग होगी। देख लीजिए यहाँ पर 0 से 20% थ्रॉटल ओपन था, मगर जिस समय पर हम क्रूजिंग कर रहे होते हैं तो यहाँ पर क्या होता है, एक नॉर्मल ऑपरेशन है, मतलब क्रूजिंग से कंफ्यूज मत होना कि भाई ये क्रूजिंग क्या आ गया, कुछ नया शब्द सुन लिया ना। एक नॉर्मल ऑपरेशन है जहाँ पर हम एकदम कांस्टेंट बढ़िया वेलोसिटी से जा रहे हैं, जहाँ पर हमें बेस्ट फ्यूल इकोनॉमी मिल जाती है। अच्छा, बेस्ट फ्यूल इकोनॉमी का मतलब क्या है ये बताइए, चलिए बेस्ट फ्यूल इकोनॉमी का मतलब क्या है?
कोई बता सकता है what is the meaning of best fuel economy? जिस समय पर हम क्रूजिंग मोड में होते हैं, क्रूजिंग मोड मतलब बड़ मस्त हाईवे में जा रहे हैं, 70 की स्पीड पर, एक्सेलरेटर ऐसे थ्रॉटल अपना 20 से 80% खुला हुआ है, मस्त क्रूज करते हुए जा रहे हैं, मस्त एकदम स्टडी ऑपरेशन करते हुए जा रहे हैं। इस समय का मत, इसका मतलब क्या है? बेस्ट फ्यूल इकोनॉमी का मतलब क्या है? कंप्लीट फ्यूल यूटिलाइजेशन। ये बिल्कुल सही शब्द आपने बोला। Best fuel economy means complete fuel utilization. एक एक परसेंट भी फ्यूल वेस्ट नहीं होना चाहिए, एक परसेंट भी आपका फ्यूल जो है वो वेस्ट नहीं होना चाहिए। तो इसका मतलब है ऑल फ्यूल शुड बर्न, ठीक है। बेस्ट फ्यूल इकोनॉमी का मतलब क्या है? Best fuel economy means, best fuel economy means all fuel should burn, should burn, all fuel should burn, ठीक है। तो अगर हमको सारा फ्यूल बर्न कराना है तो या तो हम स्टॉक्योमेट्रिक दे दें, स्टॉक्योमेट्रिक एयर फ्यूल सप्लाई कर दें, या तो फिर थोड़ा सा स्लाइटली लीन, स्लाइटली का मतलब बहुत कम, मतलब या तो हम पूरा परफेक्ट एयर फ्यूल मिक्सचर, मतलब एक stoichiometric air fuel ratio provide करा दें, या तो उससे स्लाइटली कम, स्लाइटली लीन, स्लाइटली रिच की तरफ नहीं जाएँगे, स्लाइटली लीन की तरफ जाने वाले हैं, ठीक है। तो हमेशा ध्यान रखना, air we will provide, we will provide either stoichiometric air fuel mixture और स्लाइटली लीन, और स्लाइटली लीन, ठीक है, स्लाइटली लीन, हल्का सा उसको लीन कर देंगे, स्लाइटली लीन मिक्सचर, ठीक है। तो ये चीज आपको यहाँ पर क्रूजिंग में ध्यान रखनी है। आज से अभी से आपको पता हो जाना चाहिए कि भैया क्रूजिंग का कुछ भी मतलब नहीं है, सिंपल जो हम लोग नॉर्मल स्टडी ऑपरेशंस परफॉर्म करते हैं वही क्रूजिंग है। उस टाइम पर हमें बेस्ट फ्यूल इकोनॉमी मिलती है, उस पर्टिकुलर टाइम पर 20% से लेकर 80% थ्रॉटल वॉल्व आपका ओपन होता है। और यहाँ पर जो एयर फ्यूल रेशियो होता है वो जनरली, यहाँ पर जो एयर फ्यूल रेशियो होता है वो आपको जनरली 16 से लेकर 16.5 तक देखने को मिलेगा। आपसे पूछ लेता है कि क्रूजिंग के टाइम पर कैसा मिक्सचर प्रोवाइड कराते हो, लीन, रिच या बोथ या नन ऑफ द अबव, कुछ इस तरीके से आपको ऑप्शंस बना के दे देगा, ठीक है। तो स्टडी ऑपरेशन में हमने आइडलिंग डिस्कस कर ली, क्रूजिंग डिस्कस कर ली। Now this is the time to understand maximum power, ठीक है। सारी चीजें जब तक नहीं समझेंगे तब तक डिसाइड नहीं कर पाएँगे कि कैसा fuel injection system हमको यहाँ पर बनाना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर नेक्स्ट हमारा कहलाता है मैक्सिमम पावर। बताइए मैक्सिमम पावर क्या है?
maximum power? बताइए, जल्दी से बताइए, जल्दी से। What is the meaning of maximum power? Maximum power का मतलब क्या है, जल्दी से बताइए। क्या हम ऐसा कह सकते हैं, क्या हम ऐसा कह सकते हैं फुल थ्रॉटल, फुल थ्रॉटल, गाड़ी पे बैठे हुए हैं मस्त, और जो है पीछे मिल गई एक बढ़िया सी गर्लफ्रेंड, उसको दिखाना है, ठीक है, तो क्या करोगे, फुल थ्रॉटल, फुल थ्रॉटल कर दोगे। इसका मतलब है मैक्सिमम पावर का मतलब क्या है, 80% टू 100% थ्रॉटल ओपनिंग होगी, थ्रॉटल ओपनिंग होगी, ठीक है ना। क्या करने वाले हो आप, 80% से लेकर 100% थ्रॉटल ओपनिंग यहां पर होने वाली है। जब आप 100% एक्सेलरेटर पूरा फुल कर दोगे, ठीक है, जब 100% एक्सेलरेटर पूरा फुल कर दोगे उस पर्टिकुलर टाइम पर आपकी गाड़ी, ठीक है, मैक्सिमम पावर देने वाली है, ठीक है। छोड़ के चली गई बेचारी, क्या बहुत दुख की बात है, रोना नहीं, ठीक है, कोई बात नहीं, आते जाते रहते हैं लोग। समझ आ गई बात? It will provide maximum power. क्या होगा यहां पर? Maximum power. ध्यान से सुनो मेरी बात, ध्यान से सुनो मेरी बात। इट विल प्रोवाइड, दो तीन बातें लिख रही हूं, ध्यान से सुनिए। It will provide maximum power, maximum power and ध्यान से सुनिए, and we will provide rich mixture. क्या प्रोवाइड करेंगे? रिच मिक्सचर प्रोवाइड करेंगे, ठीक है, rich mixture. So during throt during maximum power, ध्यान से सुनो, so this extra fuel, this extra fuel will act like a lubricant, ठीक है। बहुत ध्यान से सुनो, बहुत इंपॉर्टेंट लाइन मैंने यहां पर लिख दी है। जिस समय पर आप मैक्सिमम पावर जनरेट कर रहे होगे अपने IC engine से, उस समय पर टेम्परेचर भी काफी तेजी से बढ़ रहा होगा। इतना ज्यादा टेम्परेचर बढ़ने के कारण आप क्या करते हो, रिच मिक्सचर प्रोवाइड करते हो, और जो एक्स्ट्रा फ्यूल आप सप्लाई कर रहे हो वो कैसे काम करेगा, as a lubricant and as a coolant, as a coolant काम करने वाला है। टेम्परेचर जो बढ़ रहा होगा उसको ठंडा करने का भी काम करेगा, क्योंकि वो एक्स्ट्रा फ्यूल क्या करेगा, हीट को कंज्यूम करने वाला है, ठीक है। तो हमेशा ध्यान रखिए, मैक्सिमम पावर के टाइम पर हम लोग क्या करते हैं, रिच मिक्सचर प्रोवाइड करते हैं, रिच मिक्सचर प्रोवाइड करते हैं, और 13 से लेकर 13.5 के आसपास एयर फ्यूल रेशियो आपको यहां पर देखने को मिलता है।
एयर फ्यूल रेशियो अगर आप देखोगे तो तेरह से लेकर तेरह दशमलव पांच तक आपको यहाँ पर एयर फ्यूल देखने को मिलेगा। तो मैक्सिमम पावर हो गई, ठीक है, मैक्सिमम पावर हो गई, क्रूजिंग हो गया, आइडलिंग हो गया। अब बात करते हैं अनस्टडी ऑपरेशन की, स्टार्टिंग की बात कर लेते हैं। बताइए स्टार्टिंग में कौन सा मिक्सचर प्रोवाइड करोगे, आपको क्या लगता है, जल्दी से बताओ। नेक्स्ट हमारा क्या है, स्टार्टिंग, स्टार्टिंग, स्टार्टिंग। आप सुबह उठे, आपको अपनी गाड़ी को स्टार्ट करना है, कैसा प्रोवाइड करने वाले हो? अच्छा, जो भी बच्चे लोग रिच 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 चिल्ला रहे हैं, मुझे रीजन बताओ क्यों रिच मिक्सचर आपने प्रोवाइड करा, क्यों रिच मिक्सचर आपने प्रोवाइड करा, मुझे रीजन बताइए। चलिए देखते हैं कितने लोग रीजन जानते हैं क्यों रिच मिक्सचर आपने यहां पर प्रोवाइड करा है, बताइए। Why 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 rich mixture, why rich mixture? ठीक है, यहां पर क्या लगा होगा, थ्रोटल वॉल्व लगा, यहां से क्या आएगा, एयर प्लस फ्यूल। ठीक है, अब बताइए मुझे रीजन बताइए, फिर मैं लिखवा दूंगी। रिच क्योंकि पहले से ऑक्सीजन प्रेजेंट होगा, low temperature fuel vaporisation is low, बिल्कुल सही बात है। रिच मिक्सचर आप क्यों प्रोवाइड करते हो, क्योंकि जिस समय आप स्टार्टिंग कर रहे होते हो उस समय पर आपका जो सिलेंडर है, जो इनलेट इनलेट मैनिफोल्ड है, वो सब ठंडा है। आपने क्या करा है, यहाँ पर एयर फ्यूल का मिक्सचर बनाया है। ये मिक्सचर जो है ये किस फेज में आ रहा है, गैसियस फेज में आ रहा है। तो होता क्या है, यहाँ पर ये चीज ठंडी होने की वजह से यहाँ पर क्या होता है, फ्यूल का वेपराइजेशन, मतलब फ्यूल का कंडेंसेशन हो जाता है। आपको क्या देखने को मिलेगा कि इनलेट मैनिफोल्ड में फ्यूल क्या हो गया है, फ्यूल कंडेंस हो जाएगा, कंडेंस हो जाएगा बेटा, फ्यूल आपका क्या होने वाला है, कंडेंस हो जाएगा। तो इस कंडेंसेशन की वजह से होगा क्या, आपने क्या करा, एकदम स्टॉक्यूमेट्रिक एयर फ्यूल मिक्सचर बनाया, स्टार्टिंग के टाइम पर भेज दिया। अब सब ठंडा है भाई, गाड़ी चली थोड़ी नहीं, रात भर से खड़ी है, सारा जितना भी उसमें इनलेट मैनिफोल्ड और सिलेंडर है, जो पिस्टन है, सब ठंडा पड़ा हुआ है। तो जैसे ही इनलेट मैनिफोल्ड से एयर फ्यूल का मिक्सचर अंदर गया, एयर तो कंडेंस नहीं होगी, एयर तो आगे निकल जाएगी, क्योंकि एयर तो नॉर्मल कंडीशन में एकदम फुल सुपर हीटेड स्टेट में रहती है, मगर फ्यूल तो फ्यूल तो एकदम कमजोर चीज है। अभी अभी आपने उसको क्या करा है, वेपराइज करके एयर फ्यूल मिक्सचर बना के भेजा है, जैसे ही उसको ठंडी ठंडी दीवारें मिलेंगी वहीं चपक जाएगा, जैसे ही उसको ठंडी ठंडी दीवारें मिलेंगी वहीं चपक जाएगा। तो अंदर कौन पहुंचेगा, सिलेंडर के अंदर कौन पहुंचा, एयर पहुंची है। और कुछ अमाउंट ऑफ फ्यूल आपका इस तरीके से कंडेंस होके बाहर ही रह गया, इनलेट मैनिफोल्ड में ही रह गया। आपको क्या करना पड़ेगा, एक्स्ट्रा फ्यूल सप्लाई दो, एक्स्ट्रा फ्यूल सप्लाई दो ताकि प्रॉपर एयर फ्यूल मिक्सचर जो है इस सिलेंडर के अंदर पहुंच पाए। इसके कारण आपको क्या करना पड़ता है, एक्स्ट्रा फ्यूल की सप्लाई यहां पर देनी पड़ती है।
एक्स्ट्रा फ्यूल की सप्लाई यहाँ पर देनी पड़ती है, क्योंकि जब तक आप एक्स्ट्रा फ्यूल की सप्लाई नहीं दोगे तब तक यहाँ पर प्रॉपर अमाउंट ऑफ रेशियो जो है वो मेंटेन नहीं हो पाएगा। आई बात समझ में? कोल्ड स्टार्टिंग की बात नहीं कर रहे हैं जी, अभी कोल्ड स्टार्टिंग की बात नहीं। हर रोज क्या कोल्ड स्टार्टिंग करते हो? नहीं, नॉर्मल स्टार्टिंग है जी। कल सुबह भी करोगे अपनी गाड़ी में नॉर्मल स्टार्टिंग। कोल्ड स्टार्टिंग को सेपरेट डिस्कस करेंगे, वो एक अलग कंडीशन है, वो वो डिपेंड करती है वेदर पे। जनरली कोल्ड स्टार्टिंग आपको सर्दियों में देखने को मिलती है, ठीक है, तो वो एक अलग कंडीशन है। जल्दी से मुझे बताइए, स्टार्टिंग की बात करें, क्लियर हो गया ये? तो हम यहां पर क्या करेंगे, देखो जरा ध्यान से, because of because of condensation of fuel, ठीक है, near inlet manifold rich mixture rich mixture is supplied, rich mixture is supplied, ठीक है। Initially temperature of cylinder and inlet, यहां पर लिख रहे हैं, ठीक है, inlet manifold is very less, very less, ठीक है, बहुत ही शॉर्ट फॉर्म में लिख दिया है। इनिशियली टेम्परेचर जो है सिलेंडर का, इनलेट मैनिफोल्ड का, वो काफी कम होगा, जिसकी वजह से क्या होगा, जो फ्यूल है वो कंडेंस हो जाएगा इनलेट मैनिफोल्ड के अंदर, तो उसको कॉम्पनसेट करने के लिए हमें रिच मिक्सचर प्रोवाइड कराना पड़ेगा। अब बात करते हैं एक्सेलरेशन की, ठीक है, समझने वाली बात ज्यादा है, लिखवाने वाली बात कम है। एक्सेलरेशन, और इसकी पीडीएफ वगैरह पीडब्ल्यू ऐप पर आप मिल जाएगी, या फिर हम अपने ग्रुप पर भी प्रोवाइड करा देंगे, टेंशन ना लेना। एक्सेलरेशन, ठीक है, बताइए एक्सेलरेशन में क्या होता है? वो करते हो ना आजकल, सत्रह सत्रह अठारह अठारह साल के जब हो जाते हैं, नए नए बड़े हुए हैं, ठीक है, और फिर पापा ने दिला दी गाड़ी, फिर क्या करते हैं रास्ते में, एक्सेलरेटर कैसे लेते हैं, हम हम्म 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 वाला सीन देखा है, बस उसी की बात कर रहे हैं। एक्सेलरेट जब आप गाड़ी को करते हो, जब आप रास्ते में खींचते हो एक्सेलरेटर को, जब आप थ्रॉटल ओपनिंग करते हो, उस समय पर कैसा मिक्सचर प्रोवाइड कर रहे होते हो, जल्दी से बताइए। अच्छा एक चीज ध्यान रखना, एक्सेलरेशन का मतलब क्या होता है, सडन ओपनिंग होता है। सडनली, सडनली आप पूरा एक्सेलरेटर खींच देते हो, sudden opening, sudden opening, sudden opening, sudden opening of throttle, ठीक है, सडन ओपनिंग ऑफ थ्रॉटल।
Sudden opening of throttle valve. बताइए जब आप एक्सेलरेशन करते हो, प्रोसेस परफॉर्म करते हो, क्या होता है? रिच मिक्सचर, क्यों? रीजन क्या है रिच मिक्सचर का? Due to frequent braking, accelerating, rich mixture. Okay, देखो रीजन समझो, फिजिकल रीजन समझने की कोशिश करो। यहां पर हमारे पास क्या है? पिस्टन सिलेंडर अरेंजमेंट है। This is our piston cylinder arrangement, ठीक है, ध्यान से देखना। ये क्या है? इनलेट मैनिफोल्ड है, और यहां पर क्या लगा हुआ है? कार्बोरेटर लगा हुआ है, ठीक है ना। ये आपका कार्बोरेटर है। कार्बोरेटर से आप क्या प्रोवाइड कर रहे हो? एयर और फ्यूल का मिक्सचर प्रोवाइड कर रहे हो। एयर फ्यूल में कौन हल्का है, जल्दी से बताइएगा जरा, इन दोनों में कौन हल्का है? ये कार्बोरेटर है सी, और ये आपका एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड है। जल्दी से मुझे बताओ एयर फ्यूल में हल्का कौन है, हल्का कौन है, जल्दी से मुझे बताइए, आंसर फास्ट। एयर और फ्यूल में हल्का कौन है? एयर हल्की है, ठीक है। अब आपने क्या करा, आपने सडनली एक्सेलरेटर को क्या कर दिया, खींच दिया। खींच दिया का मतलब पूरा एक साथ आपने सडनली ओपन कर दिया थ्रोटल वॉल्व। एक्सेलरेटर खींच रहे हो, एक्सेलरेटर ले रहे हो, तो इसका मतलब थ्रोटल वॉल्व भी आपका ओपन हो रहा है, ठीक है। अब एयर क्या है, हल्की हल्की सी है, फ्यूल क्या है, भारी भारी सा है। क्यों? Because of density difference. Air की डेंसिटी बहुत कम है, फ्यूल की डेंसिटी काफी ज्यादा है। तो होता क्या है, जैसे ही आप suddenly, suddenly throttle valve open करते हो ना, तो एयर हल्की होने की वजह से एयर तो फटाफट अंदर आ जाती है, फ्यूल फटाफट अंदर नहीं आ पाता है। एयर जो है वो हल्की होने की वजह से अंदर इजीली स्लिप होती है, फ्यूल ज्यादा स्लिप नहीं हो पाता है, जिसकी वजह से आपको एक्सेलरेशन के टाइम पर क्या करना पड़ेगा, रिच मिक्सचर प्रोवाइड करना पड़ेगा, क्योंकि वो जो सडन ओपनिंग की वजह से एक्स्ट्रा एयर अंदर चली गई है उसको कॉम्पनसेट करते हुए एक्स्ट्रा फ्यूल भी अंदर चला जाए। बात समझ आई? बात समझ आई? बात समझ आई? जल्दी से मुझे बताइए सारे सारे लोग। As the throttle valve will open suddenly, more air will start, more air will start entering into, entering into the cylinder due to, due to low density, ठीक है ना, because of low density.
So we need to provide rich mixture, we need to provide rich mixture, we need to provide rich mixture, ठीक है, जिसकी वजह से हम क्या करेंगे, रिच मिक्सचर को प्रोवाइड करने वाले हैं। तो आपको मैंने सारे सिंपल बेसिक जो भी ऑपरेशंस होते हैं वो बता दिए हैं, कब आइडलिंग होती है, ये सब तो देखो रेगुलरली रहता है। फिर ये क्या है, बीच बीच में आता है, मतलब ये ऐसा नहीं है कि गाड़ी चलते के टाइम पर आपका इसका बहुत ज्यादा, इसी वजह से इसको ट्रांजिएंट बोला गया, अनस्टडी बोला गया है कि इसको बीच में एक इंस्टेंट पर यूज करना होगा। एक्सेलरेशन भी आपका कंटिन्यूअसली नहीं, आप एक्सेलरेट करते ही चले जाते हो। हाईवे पर हो तो क्रूजिंग पर रहते हो, ठीक है, अगर आप कहीं भीड़ भाड़ में हो तो एक्सेलरेटर लिया छोड़ दिया, लिया छोड़ दिया, लिया छोड़ दिया, तो ये भी एक ट्रांजिएंट ऑपरेशन है जो आप टाइम टू टाइम परफॉर्म करते हो। तो इसको क्या बोला, स्टार्टिंग और एक्सेलरेटिंग को अनस्टडी ऑपरेशन, और ये आप throughout the process perform करते हो। आपने देखा कि कहां कहां लीन मिक्सचर था, कहां कहां रिच मिक्सचर था, मैक्सिमम पावर भी मैंने आपको समझाया। तो आप क्या कर सकते हो, एक कर्व बना सकते हो, ध्यान से देखना। यहां पर अगर हम एयर फ्यूल रेशियो देखें तो मान लो ये हमारा क्या है, स्टॉक्योमेट्रिक एयर फ्यूल रेशियो है। ध्यान से देखिएगा, एयर फ्यूल रेशियो ये कौन सा है, स्टॉक्योमेट्रिक है, ठीक है। अब ध्यान से समझो, मान लो स्टार्टिंग में हमने आइडलिंग करी, फिर सपोज कर लो क्रूजिंग पर आए, और फिर यहां पर हमने मैक्सिमम पावर की बात करी, ठीक है। तो यहां से लेकर यहां तक let us consider we have idling process, idling operation, फिर हमको यहां पर क्रूजिंग देखने को मिली, एंड let us consider यहां पर हमें मैक्सिमम पावर देखने को मिली, ठीक है। This is the idling, this is the cruising and this is the maximum power. अब आप एयर फ्यूल में जरा वेरिएशन को समझने की कोशिश करना, ठीक है। जब आइडलिंग पर थे तो कौन सा मिक्सचर प्रोवाइड कर रहे थे, रिच मिक्सचर, तो रिच मिक्सचर से शुरुआत हुई। देखो यहां पर स्टॉक्योमेट्रिक है, स्टॉक्योमेट्रिक के ऊपर क्या होगा, रिच मिक्सचर होगा, रिच मिक्सचर था। फिर जैसे ही बेटा क्रूजिंग पर आए तो आपने क्या करा, यहां पर स्लाइटली लीन मिक्सचर दिया और मैक्सिमम पावर में फिर से रिच मिक्सचर दे दिया। तो आपका क्या बन गया है, एक, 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 एक कर्व बन गया है जो कि एकदम बाथ टब की तरह लग रहा है, जिसकी वजह से इसका नाम क्या है, bathtub curve, bathtub curve, ठीक है। तो ये चीज आपको यहाँ पर ध्यान रखनी है। इसके बाद आप देख सकते हो यहाँ पर स्टार्टिंग हो गई और एक्सेलरेशन हो गया। अब क्या बचता है, कोल्ड स्टार्टिंग, ठीक है ना। कोल्ड स्टार्टिंग की चलो बात कर लेते हैं, कोल्ड स्टार्टिंग, ठीक है। इतना क्लियर है सभी लोगों को, जल्दी से बताइए, फिर हम बात करते हैं। आज तो बहुत सारा पढ़ा दिया क्या, आज तो ऐसा लग रहा है कि मैंने बहुत ज्यादा पढ़ा दिया, बहुत सारे पेजेस भर दिए।
ठीक है, चलो अब डिस्कस करते हैं बेटा क्या, कोल्ड स्टार्टिंग। आज बहुत सारे पेजेस भर गए, देखो एकदम लाइन लगी हुई है पेजेस की। सही है भाई, ध्यान से देखो, ये कामचोर फैकल्टी की पहचान है, ठीक है। <laughs> ये जो मैं कर रही हूँ, जो फैकल्टी कामचोर होते हैं वही ऐसी हरकतें करते हैं, उधर से कॉपी करके ले आते हैं, फिर इधर जो है मस्त, इधर मस्त इस्तेमाल कर लेते हैं, ठीक है। चलो ध्यान से समझने की कोशिश करते हैं। बात किसकी चल रही है? कोल्ड स्टार्टिंग की चल रही है। कोल्ड स्टार्टिंग, आप मुझे बताओ, जब जब सर्दियों में आपकी गाड़ी स्टार्ट नहीं हुई है आपने क्या किया है, जल्दी से बताइए। <laughs> ठीक है, जल्दी से बताइए। जब जब आपकी गाड़ी सर्दियों में, कोल्ड स्टार्टिंग का मतलब क्या भाई, ठंड वंड है, गाड़ी चालू नहीं हो रही है, आप मार सेल्फ लिए पड़े हो, सेल्फ लिए पड़े हो, किक मारे पड़े हो, नहीं चालू हो रही है आपकी गाड़ी, बताओ फिर आप क्या करते हो? <laughs> बताइए क्या करते हो? बहुत ही बढ़िया, चोक खींच देते हो। तो जब आप बाहर से ऐसे चोक खींच रहे हो, अंदर क्या चल रहा है, कार्बोरेटर में क्या डिफरेंस आ रहा है, इसको समझने की कोशिश करो। यहां से सप्लाई हो रही है एयर, यहां से सप्लाई हो रहा है फ्यूल, ठीक है। बाकी जितनी भी बातें लिखी हैं सब आप हटा सकते हो एक बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए, ठीक है, एक बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए सब यहां से हम हटा सकते हैं। चलो देखो जरा, ये सब हटा दो यहां से, ठीक है, ताकि हमें क्लियरली दिखे कहां से क्या आ रहा है। ये हमारी सब बात हो गई, ठीक है। देखो पूरा डायग्राम आ गया। अब हमारा यहाँ पर कुछ भी ऐसा नहीं बचा है जो क्लियर, क्लियरली विजिबल ना हो। ध्यान से समझना मेरी बात। होता क्या है कि जब यहां से एयर की सप्लाई हो रही है, अब आप तो एयर फ्यूल मिक्सचर बना रहे हो, कोई दिक्कत नहीं है, गाड़ी आपकी ठंड में शुरू नहीं हो रही है, तो वहां पर हमें क्या प्रोवाइड करना पड़ेगा, रिच मिक्सचर। कैसे रिच मिक्सचर प्रोवाइड करोगे? आप चोक खींच दोगे। जैसे ही बेटा आप चोक खींचते हो, आपका यहां पर जो चोक की पोजीशन होती है वो ये आ जाती है। This is the position, जैसे ही चोक लोगे, जैसे ही चोक खींचोगे, ये चोक की पोजीशन हो जाएगी। यहाँ पर ये हमारी एक्चुअल पोजीशन आपको चोक की देखने को मिलने वाली है, ठीक है ना। तो यहाँ पर लिख सकते हैं position of choke, position of choke during the time of cold starting. अच्छा, चोक की पोजीशन जैसे ही ऐसी हुई, क्या हुआ, हमने एयर की सप्लाई को मिनिमाइज कर दिया, एयर की सप्लाई को कट कर दिया। अब जैसे ही आप एयर की सप्लाई को कट करोगे तो क्या होगा, कौन सा मिक्सचर पहुंचेगा, यहां पर आपका रिच मिक्सचर पहुंचने वाला है। यहां पर जो मिक्सचर पहुंचेगा वो स्लाइटली रिच हो जाएगा और आपकी गाड़ी शुरू हो जाएगी, आपकी गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी। तो चोक के टाइम, मतलब कोल्ड स्टार्टिंग के टाइम पर चोक के खींचने का मतलब ही यही है कि जो चोक की पोजीशन है वो आप यहां पर सेट कर दोगे, एयर की सप्लाई इमीडिएटली कट होगी, फ्यूल की सप्लाई इमीडिएटली यहां पर वैसी रहेगी, तो रिच मिक्सचर आपको यहां पर प्रोवाइड हो जाएगा, ठीक है ना। तो हमेशा ध्यान रखो, choke temporary cut off the air supply. पहली बात यहां पर लिख देती हूं, choke, choke temporary, temporary cut off, ठीक है, choke temporary cut off the supply of air. Choke क्या करेगी, टेम्परेरी बेसिस पर जो एयर की सप्लाई आप दे रहे हो उसको कट कर देगी। क्यों? क्योंकि थ्रॉटलिंग प्रोसेस जैसे ही आएगा तो सीवियर प्रेशर ड्रॉप होगा नोजल के पास और रिच मिक्सचर इजिली प्रोवाइड कर सकते हैं, ठीक है। हाँ बिल्कुल, क्योंकि देखो यहां से एयर की सप्लाई आपने क्या कर दिया, कट कर दिया। अब यहां पर क्या होगा, यहां से जब फ्यूल जाएगा तो प्रेशर तो डिक्रीज होगा भाई, यहां पर तो लो प्रेशर जनरेट कर ही रहे हो ना आप, तो लो प्रेशर होने की वजह से फ्यूल की सप्लाई वैसी हो जाएगी, एयर की सप्लाई आपने कट कर दी है, जिसकी वजह से रिच मिक्सचर आप प्रोवाइड करने वाले हो, ठीक है ना। तो दो छोटी-छोटी बातें लिख दी हैं, बाकी आप अपने हिसाब से भी स्टेटमेंट्स बना के लिख सकते हो। तो याद रखो यहाँ पर रिच मिक्सचर सप्लाई होती है, ठीक है ना। सप्लाई अगर आप देखोगे तो रिच मिक्सचर की सप्लाई आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। तो इस तरीके से आपका चोक वाला प्रोसीजर, ठीक है, चोक वाला प्रोसीजर काम आता है, चोक वाला प्रोसीजर काम आता है, ठीक है। तो ये पूरी बात हो गई किसकी, ये पूरी बात हो गई si engine में जो कार्बोरेटर काम करता है। अब हमको समझ आ गया इतनी रिक्वायरमेंट, क्या कार्बोरेटर की औकात है हमारी इतनी रिक्वायरमेंट्स को फुलफिल कर पाए? सोचो, क्या कार्बोरेटर की इतनी औकात है कि सारी रिक्वायरमेंट्स को फुलफिल कर पाए? सोच के बताओ। <laughs> कतई नहीं, कतई नहीं, कतई नहीं, कतई नहीं, ठीक है।
तो आपको यहाँ पर समझ आ गया होगा बहुत ही अच्छे से। SI engine का अगर आप इंजेक्शन सिस्टम देखोगे तो एडवांटेज क्या है fuel injection system over conventional carburettor? <laughs> आसपास भी नहीं है, बात बिल्कुल सही है। तभी आज के टाइम पर कार्बोरेटर एकदम विलुप्त हो चुका है। अब काम की बात सुनियो। अच्छा देखो, मैंने ci engine की बात नहीं करी है। क्या ci engine में इंजेक्शन सिस्टम नहीं होता है? अरे होता है जी, वहां नोजल को डिजाइन करा जाता है, हम उसको डिस्कस नहीं कर रहे हैं। आज का सेशन फुल्ली किस पर किस पर डेडिकेटेड है? एसआई पर डेडिकेटेड है, स्पार्क इग्निशन engine. सीआई में याद रखना कि हम अलग-अलग तरह की नोजल्स बना के और स्प्रे को डिजाइन करा जाता है। वहां पर क्या है, स्प्रे को डिजाइन करा जाता है। और मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ, ऐसे स्प्रे को डिजाइन करना है कि सिलेंडर तक ना पहुंचे, ताकि सिलेंडर की वॉल पर और इधर उधर जो हमारे पास कार्बन है, फ्यूल के अंदर क्या है, हाइड्रोकार्बन है फ्यूल, कार्बन का डिपोजिशन ना हो। ठीक है, तो ध्यान से समझो, SI engine में fuel injection system क्यों पिक्चर में आया। पहले आप एडवांटेजेस समझिए fuel injection system की ओवर द कन्वेंशनल कार्बोरेटर। क्या फायदा मिला, क्या एडवांटेज मिला? Improved atomization, fuel is forced into the intake manifold under pressure which helps in breaking fuel into the fine droplet. सबसे पहले तो हमको बेहतरीन एटोमाइजेशन मिला। अच्छा, एटोमाइजेशन आपको आता है, अब आप नहीं कह सकते क्योंकि मैंने आपको फ्यूल इंजेक्टर जब समझाया था वहीं पर एटोमाइजेशन समझा दिया था। किसी भी फ्यूल को एकदम फाइन ड्रॉपलेट्स में तोड़ने का प्रोसेस एटोमाइजेशन कहलाता है। आप क्या करते हो, फ्यूल को एकदम फाइन ड्रॉपलेट्स में तोड़ते हो ताकि वो इजीली वेपराइज हो सके, उसको एटोमाइजेशन बोलते हैं। तो fuel injection system से पहला फायदा, बेहतरीन एकदम चकाचक एटोमाइजेशन मिलेगा। दूसरा फायदा क्या हुआ, इंप्रूव्ड आइडलिंग मिली, स्मूथ एकदम, improved fuel economy, more precise fuel metering system, atomization and distribution हमको देखने को मिला। जब हमको रिच चाहिए था तभी रिच लिया, जब हमको लीन मिक्सचर चाहिए था तो लीन लिया। आपने देखा होगा कि हाईवे पर माइलेज थोड़ा बेटर हो जाता है गाड़ियों का, सुना है ना, सिटी में 20 दे देगा, हाईवे पे 40, हाईवे पे 22 दे देगा, 23 दे देगा। सुना है, कभी भी गाड़ी लेने जाओगे वो ऐसी बातें करेंगे कि सिटी में इसका आपका 20 का एवरेज मिल जाएगा मस्त, और हाईवे पे जाओगे तो 22-23 का एवरेज मिल जाएगा, आराम से आप गाड़ी ले जा सकते हैं। आई बात समझ में? तो यहाँ पर आपका ये जो बेटर मीटरिंग सिस्टम था ना, जो प्रॉपर मीटर कर पा रहा था, फ्यूल इंजेक्टर SI engine में भी लगा होता है, ठीक है, SI engine में भी फ्यूल इंजेक्टर लगा होता है, अभी दिखाती हूँ। मगर आपको ये याद नहीं रखना है, क्योंकि आपने अगर ये याद रख लिया तो आप SSC JE के क्वेश्चन गलत कर दोगे। क्यों? क्योंकि SSC JE में जो भगवान बैठे हैं क्वेश्चन बना रहे हैं, वो महाराज जी यही मान के चल रहे हैं कि फ्यूल इंजेक्टर सिर्फ diesel engine में लगा होता है।
आ रही बात समझ में? अरे दो गुना गलती से निकल गया, माफ कर दीजिए, 20 से 40 नहीं होगा, 20 से 22 ही होगा, ठीक है। आई बात समझ में? क्योंकि SSC JE में क्वेश्चन पूछा गया है, इन कंपोनेंट्स में से कौन सा कंपोनेंट SI engine में नहीं होता है। ऑप्शन पता है क्या क्या दिए थे? ऑप्शन दिए थे हमारे पास कि भाई आ, उस अगर हम SI engine की बात कर रहे हैं तो मतलब कुछ इस तरीके से थे जो कॉमन कंपोनेंट, जैसे कनेक्टिंग रॉड हो गई एक कंपोनेंट, ठीक है, क्रैंक एक कंपोनेंट दे दिया था, गजन पिन कंपोनेंट दे दिया था, फ्यूल इंजेक्टर दे दिया, और आंसर सही बता दिया था फ्यूल इंजेक्टर होता ही नहीं SI engine में। क्यों? क्योंकि वो कार्बोरेटर पढ़ रहे हैं, समझो उनकी जिंदगी में अभी फ्यूल इंजेक्शन का आविष्कार हुआ ही नहीं है, fuel injection system उनकी जिंदगी में आया ही नहीं है। तो आप खुद सोचो, अगर आप उस जमाने में चले गए जहां सिर्फ कार्बोरेटर है, आप मुझे बताओ क्या ऐसा engine में फ्यूल इंजेक्टर होगा? यस और नो? अगर आप कार्बोरेटर वाले जमाने में हो, हाँ, उनके हिसाब से फ्यूल इंजेक्टर इसका आंसर होगा और आपको लगाना पड़ेगा, हम कुछ नहीं कर सकते क्योंकि भाई वो उस जमाने के क्वेश्चन पूछ रहे हैं, हम क्या करें। उनके 50% क्वेश्चन गलत हैं, मेरे पास लियो मैं सबके आंसर गलत साबित कर दूंगी, क्वेश्चन की प्रॉपर फ्रेमिंग ही नहीं है। बट बट क्या करोगे अब, आप जैसा है वैसा है, ठीक है। चलो बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, ठीक है। तो ऐसा नहीं होता है कि SI engine में फ्यूल इंजेक्टर है नहीं, अब आपको दिखने वाला है। तो एक बढ़िया इंप्रूव्ड फ्यूल इकोनॉमी हमें देखने को मिली, एक प्रिसाइज मीटरिंग सिस्टम देखने को मिला, जब रिच चाहिए तब रिच चाहिए, जब लीन चाहिए तब लीन चाहिए, ये सब fuel injection system से हमको यहाँ पर देखने को मिल गया, ठीक है। जब हमने इंजेक्शन सिस्टम का, ध्यान से देखो, जब हमने इंजेक्शन सिस्टम का क्लासिफिकेशन करा बेटा, तो एक तो इंजेक्शन मोड के बेसिस पर करा, एक होता है direct injection type fuel injection system, एक होता है port injection type fuel injection system, दो तरह के, direct port, direct port SI engine में। दूसरा क्या था, सिंगल पॉइंट और थ्रॉटल बॉडी इंजेक्शन, और दूसरा था multi point fuel injection system, जो आज के टाइम पर हम यूज भी करते हैं, multi point fuel injection system. Highlight कर दिया क्योंकि ये काफी ज्यादा हर जगह पूछा जाता है। इसको शॉर्ट फॉर्म में एमपीएफआई पूछते हैं। SSC JE में एक सवाल और पूछा गया बेटा, एमपीएफआई का फुल फॉर्म बताओ, ठीक है। मतलब अब पूछ रहा है तो क्या करोगे बताओ। आपका सिलेबस डीप नहीं है, वास्ट है, सब कुछ के बारे में थोड़ी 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 जानकारी चाहिए। बोला बोल रहा था कि एमपीएफआई का फुल फॉर्म बताइए क्या होता है, तो याद रखो multi point fuel injection system होता है, ठीक है। नेक्स्ट देखो, टाइप ऑफ एक्चुएशन की बात करें तो mechanically actuation actuated fuel injection system है, उसके बाद मैकेनिकली एक्चुएटेड, मतलब दोनों दो बार लिख गया है, और दूसरा क्या है इलेक्ट्रॉनिकली कंट्रोल्ड, जिसमें ईसीयू यूनिट लगी होगी, मतलब इलेक्ट्रिकल वाला पूरा इंतजाम यहाँ पर है, और ये भी बहुत ज्यादा यूज में है।
ठीक है, ये भी बहुत ज्यादा यूज में है कि हम यहाँ पर सेंसर्स वगैरह लगा देते हैं, ईसीयू लगा देते हैं, वो सब कुछ कंट्रोल कर लेता है, फ्यूल की सप्लाई भी कंट्रोल कर लेगा, टेम्परेचर, प्रेशर, सब कुछ के बारे में वो जानकारी कलेक्ट कर लेता है। ठीक है, तो अगर आप टाइप ऑफ एक्चुएशन के पॉइंट ऑफ व्यू से देखोगे तो एक mechanical बेसिस पर सिस्टम बनाया गया है और एक इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम है, और बाकी इंजेक्शन मोड के बेसिस पर देखोगे तो direct, port injection, single point और थ्रोटल बॉडी इंजेक्शन या multi point fuel injection system है। ठीक है, अभी सुनते जाइए, सारी बातें बताते हैं, थोड़ी देर रुकिए। ठीक है, सबसे पहले बात करते हैं direct injection system. Direct injection system क्या है? जिस समय पर सक्शन होगा, fuel is directly fed into the cylinder. समझ पा रहे हो? ये मत समझना मैम फिर तो ये डीजल हो गया, डीजल में भी तो आप फ्यूल स्प्रे कर रहे हो, तो चचा डीजल में जो फ्यूल स्प्रे कर रहे हैं वो कंप्रेशन के बाद कर रहे हैं। आई बात समझ में? यहां पर क्या करेंगे, एयर की सप्लाई इधर से आएगी और यहां पर हमने एक नोजल लगा दी, यहां से हम क्या करेंगे, फ्यूल सप्लाई करने वाले हैं। इसको क्या बोलते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं डायरेक्ट इंजेक्शन टाइप, कि डायरेक्टली सिलेंडर के अंदर हमने फ्यूल भेज दिया, उधर से एयर आ गई, एयर फ्यूल मिक्सचर बन गया, कंप्रेस करो, कंबशन करो, एक्सपेंशन करो, एग्जॉस्ट करो, जो मना है करो। आई बात समझ में? डायरेक्ट fuel injection system क्या है? Fuel is directly fed into the cylinder. Direct से याद रखो, डायरेक्ट एक नोजल लगा दी। अब देखो यहां पर क्या ये इंजेक्टर नहीं लगा हुआ है? लगा है ना, SI engine में भी लगा है ना, बस वही बात है। मगर आपको नहीं मानना है कि आपको हमेशा यही कहते रहना नहीं लगा है। पोर्ट इंजेक्शन टाइप की अगर हम बात करें तो इसमें क्या करते हैं, fuel is admitted in the intake manifold. इसमें हम क्या करते हैं, डायरेक्ट सिलेंडर के अंदर नहीं भेजते हैं फ्यूल जो है। जैसे इससे पहले डायरेक्ट इंजेक्शन में आपने क्या देखा कि फ्यूल जो आपने भेजा है वो डायरेक्ट सिलेंडर के अंदर भेज दिया। यहां पर हमने क्या करा, इनलेट मैनिफोल्ड पर गए, इधर से बेटा एयर आई, यहां पर हमने एक नोजल लगा के रखी है, इस नोजल से क्या आया, फ्यूल आया, यहां पर एयर फ्यूल का मिक्सचर बना और अंदर आ गया। इसको कहते हैं port injection type fuel injection system. ठीक है, आगे समझो, ध्यान से देखो, ये दो तो बड़ा बेसिक सी चीजें थी, डायरेक्ट वाला और पोर्ट वाला तो समझ आ गया। Single point throttle body injection system समझने की कोशिश करिए। ठीक है, सिंगल पॉइंट थ्रोटल बॉडी, इसमें क्या होता है, नोजल प्रेशर कितना होगा, काफी ज्यादा रखते हैं नोजल प्रेशर को। ठीक है, अभी डिस्कस कर लेंगे उसके बारे में भी। The single point injection also called throttle injection in which fuel is injected at one place in the throttle body. The single point injection system has the same air and fuel mixing distribution as carburetor. To overcome this problem, multi-point fuel injection system came into the picture. पहले समझो कि क्या कह रही हूं मैं। सिंगल पॉइंट और थ्रोटल बॉडी, ठीक है, सपोज कर लो आपके पास कुछ मल्टी सिलेंडर engine है, यहां पर अगर आप देखोगे ये एक सिलेंडर हो गया, ये दो सिलेंडर हो गया, ठीक है। आपने क्या करा है, सिंगल पॉइंट यहां पर नोजल लगा के रखा है, ये नोजल लगा के रखा है, यहाँ से क्या आएगी, एयर आएगी। यहाँ पर एक ही जगह पर आपने क्या करा, एयर फ्यूल का मिक्सचर बनाया, ये एयर फ्यूल का मिक्सचर थ्रॉटलिंग प्रोसेस करके गया। फिर क्या होगा, यहाँ पर एयर फ्यूल रेशियो आप सप्लाई करोगे, फिर उसके बाद यहाँ पर एयर फ्यूल रेशियो सप्लाई करोगे, फिर यहाँ पर, मतलब यहाँ पर टोटल जो है तीन सिलेंडर हैं, यहाँ पर तीन सिलेंडर हैं, तीस, ये दूसरा है, ये दूसरा है, और ये आपका क्या कहलाएगा, तीसरा कहलाएगा, ठीक है। इसमें समस्या क्या आई समझने की कोशिश करो। ये जो सिंगल पॉइंट वाला था, ये जो थ्रॉटल बॉडी वाला था, ये सिंगल सिलेंडर के लिए तो बेटर काम कर रहा था, मगर मल्टी सिलेंडर में क्या हुआ कि ये सब में जो है एकदम समान यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन एयर फ्यूल का नहीं दे पाया। देखो there will be uneven distribution of air fuel, क्योंकि एक ही जगह पर है, एक ही जगह पर लगा है, यहीं से सबको सप्लाई कर रहा है, तो काफी अनइवन सप्लाई देखने को मिली हर एक सिलेंडर में। आप मुझे बताओ इसका कुछ इलाज है आपके पास, इसको कैसे सही कर सकते हैं, बताइए जल्दी से। कुछ दिमाग में आपके आ रहा हो कि मैम ऐसा कर लो तो प्रॉब्लम रिजॉल्व हो जाएगी, तो आप आपने देखा ना कि क्या प्रॉब्लम यहाँ पर आ रही है, आपको अनइवन डिस्ट्रीब्यूशन फ्यूल का यहाँ पर देखने को मिल रहा है इस वाले में, इस वाले में। बताओ मुझे क्या कुछ जुगाड़ है आपके पास? सिंगल पॉइंट और थ्रॉटल बॉडी इंजेक्शन सिस्टम में जब आपने इसको मल्टी सिलेंडर engine में लगाया तो मैंने आपको बता दिया अनइवन डिस्ट्रीब्यूशन है। आप कुछ इलाज बता सकते हो? सबके लिए सेपरेट नोजल लगा दे, एनी अदर ऑप्शन बताइए भाई ना। सबके लिए बहुत ही बढ़िया, सबके लिए सेपरेट मल्टी पॉइंट कर दें, सबके लिए सेपरेट, दो तीन जितने भी सिलेंडर हैं सबको अपना सेपरेट सेपरेट नोजल दे दो। वहीं से जन्म हुआ था multi point fuel injection system का, ठीक है। Multi point fuel injection system आपका क्या होता है, ध्यान से देखिए। अब यहां पर पिक्चर में आया है multi point fuel injection system, देखो जरा ध्यान से, यहां पर आप देख रहे हो कहां पर लगा होता है, देखो ये लगा हुआ है, दिस इज द लोकेशन, और यहां से अगर आप देखोगे तो ये फ्यूल आ रहा है। हमेशा ध्यान रखो multi point fuel injection system में जो नोजल होती है वो इनलेट मैनिफोल्ड के पास लगी होती है और यहीं से आपका क्या आ रहा होता है, फ्यूल आपका निकल के आ रहा होता है। अब हमने क्या करा, हमने बहुत ही सिंपल कैलकुलेशन करी कि भाई एक दो तीन चार, अगर चार सिलेंडर लगे हैं तो एक पूरी सिस्टम बना के अभी डिस्कस कर लेंगे, mechanical और इलेक्ट्रॉनिक दोनों सिस्टम अलग से डिस्कस कर लेंगे, उन्हीं की मदद से हम चारों के चारों नोजल में separate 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 fuel की सप्लाई दे देंगे, जिसकी वजह से ये जो अनइवन डिस्ट्रीब्यूशन अनइवन डिस्ट्रीब्यूशन था, इस प्रॉब्लम को हम ओवरकम कर ले जाएंगे, ठीक है ना। ये जो अनइवन डिस्ट्रीब्यूशन था, इस प्रॉब्लम को हम क्या कर ले जाएंगे, ओवरकम कर ले जाएंगे। अब समझ आया कि multi point fuel injection system क्यों इतना पॉपुलर है।
हाँ अभी अभी ईसीयू की बात कर लेंगे, कोई टेंशन नहीं है, ठीक है, क्लियर हो गया। आप मुझे बताइए, fuel injection system, कार्बोरेटर हटाया, सिंगल पॉइंट लेके आए, ठीक है ना, डायरेक्ट लेके आए, पोर्ट टाइप लेके आए, फिर पोर्ट टाइप में हमने देखा कि मल्टी सिलेंडर में समस्या खड़ी कर रहा है तो multi point fuel injection system लेके आ गए, ठीक है ना। हाँ, सब में अपना सेपरेट स्पार्क प्लग होगा, सबका अपना सेपरेट फ्यूल इंजेक्टर होगा और सब में यूनिफॉर्म फ्यूल इंजेक्शन किया जा रहा होगा, ठीक है ना। ऐसा नहीं है कि यहाँ पर अगर चार सिलेंडर हैं तो एक ही स्पार्क से सब काम कर रहे हैं, नहीं, सबके पास अपना सेपरेट सेपरेट सब कुछ लगा दिया, ठीक है। सबके पास अपना सेपरेट इनलेट होगा, सेपरेट एग्जॉस्ट होगा। आगे जाके ऑब्वियसली सारे एग्जॉस्ट एक साथ जाके मर्ज हो जाएंगे, वो बात अलग है, मगर फ्यूल इंजेक्टर देखो यहाँ पर लगा है तो सेपरेट लगा रहेगा, ठीक है। अब बात समझने की कोशिश करिए, ये जो multi point fuel injection system हो गया या single point fuel injection system हो गया, इनको चलाने के लिए भी तो एक पूरा सिस्टम चाहिए, एक पूरी एक्चुएशन मैकेनिज्म चाहिए, चाहिए कि नहीं चाहिए भाई? एक पूरा सिस्टम होगा जो आदेश देगा, जो कमांड देगा, भैया तुम फ्यूल की सप्लाई करो, इतनी सप्लाई करो, रिच मिक्सचर सप्लाई करो, लीन करो, स्टॉक्योमेट्रिक करो। तो ये जो एक्चुएशन सिस्टम है ये दो तरीके के होते हैं, एक होता है mechanically actuated, mechanical actuation fuel injection system, और दूसरा आपका होता है इलेक्ट्रॉनिक इंजेक्शन सिस्टम। काम कैसे करता है ध्यान से देखिए। Mechanical वाला बहुत आसान है, ठीक है। सबसे पहले इसके बेसिक कंपोनेंट्स को समझिए। Mechanical इंजेक्शन सिस्टम में एक सोलेनॉइड लगा होता है, the solenoid is magnetised. इस तरीके से ये मैग्नेटाइज होता है that interaction of the field lead to movement of the spindle. मतलब क्या है, ये जो सोलेनॉइड लगा हुआ है यहाँ पर देखो, ये एक मैग्नेटिक प्लंजर है, इस प्लंजर को स्प्रिंग से कनेक्ट कर दिया। क्यों स्प्रिंग से कनेक्ट करा, क्यों स्प्रिंग से कनेक्ट करा? ताकि ये ऊपर नीचे मूव कर सके। हम इसको ऊपर नीचे क्यों मूव कराना चाहते हैं? देखो ये किससे कनेक्टेड है, स्पिंडल से, और यहां से क्या हो रही है, फ्यूल की सप्लाई। जब ये स्पिंडल ऊपर उठेगा उसी समय पर यहां से फ्यूल आएगा और यहां से फ्यूल आएगा, ठीक है, बात समझ आ रही है। यहां से फ्यूल आया, यहां से फ्यूल आया, यहां से एयर आई, फ्यूल आया, एयर आई, और यहां पर क्या हो गया, एयर फ्यूल का मिक्सचर रेडी हो गया, सिलेंडर के अंदर भेज देंगे। तो मैकेनिकल एक्चुएशन सिस्टम में अगर आप देखोगे तो इंपॉर्टेंट पार्ट्स को जरा देखो। एक तो सोलेनॉइड लगा हुआ है, इस सोलेनॉइड के साथ एक हेलिकल स्प्रिंग लगी हुई है, इसके साथ एक मैग्नेटिक प्लंजर लगा है और एक स्पिंडल लगा हुआ है। तो यहां पर मैंने लिख दिया है कंपोनेंट। एक तो वॉल्व की पूरी हाउसिंग है, मैग्नेटिक स्पिंडल है, हेलिकल स्प्रिंग है, सोलेनॉइड कॉइल है। These are the very important components, ठीक है। अरे JE के लिए ही पढ़ना है, पढ़ा क्यों रही हूं वरना <laughs> इससे क्वेश्चन आते हैं बेटा, ठीक है। So electromagnetically actuated fuel injection valve is located either in the intake manifold और ईच सिलेंडर। सबसे पहले ये समझने की कोशिश करिए, जैसे ही आप यहाँ पर फ्यूल, मतलब होगा क्या, ये सोलेनॉइड जो है ये एक्साइट होगा, जब ये सोलेनॉइड एक्साइट होगा तो एक फील्ड जनरेट होगी, ठीक है। उस फील्ड की वजह से ये जो मैग्नेटिक प्लंजर है ये ऊपर की तरफ भागेगा। जैसे ही ये ऊपर की तरफ भागेगा तो हेलिकल स्प्रिंग को क्या कर देगा, कंप्रेस कर देगा। और जैसे ही हेलिकल स्प्रिंग कंप्रेस हुई, ये स्पिंडल ऊपर भागा, तो यहां से फ्यूल की सप्लाई हो जाती है। एक सिंपल डायग्राम में सिंपल समझ लो, इलेक्ट्रिकल इनपुट आपने दिया, इलेक्ट्रिकल इनपुट दिया, प्रेशराइज्ड फ्यूल आया, रेगुलेटेड फ्यूल सप्लाई यहां से आपको देखने को मिल गई, एयर फ्यूल मिक्सचर उधर आपका बन गया। इससे बेटर सिस्टम, mechanical से ज्यादा बेटर सिस्टम मैं आपको बताऊं, mechanical से ज्यादा बेटर सिस्टम आपको यहां पर दिखता है ईसीयू, ये वाला electronic injection system. The system is relies on solenoid and solenoid operated injection valve for, ये सारी चीजें छोड़ दो, लिखने की जरूरत नहीं है, बाद में आराम से पढ़ना। प्राइमरी इनपुट अगर आप ईसीयू का देखोगे, that the output from the inlet manifold by the pressure sensor, इसमें प्रेशर सेंसर होगा, engine स्पीड सेंसर लगा होगा, टेम्परेचर सेंसर होगा, engine ब्लॉक सेंसर होगा, to monitor the water jacket temperature etcetera. होता क्या है, ध्यान से सुनो, हिंदी में समझा देती हूँ, अपने हिसाब से लिख लेना, इंग्लिश विंग्लिश छोड़ दो, ठीक है, इंग्लिश वगैरह सब छोड़ दो, ध्यान से सुनो। ये आपका क्या हो गया, पिस्टन सिलेंडर अरेंजमेंट। यहां पर एक टेम्परेचर सेंसर लगा है, ये टेम्परेचर सेंसर की लाइन किससे कनेक्ट हो गई, EC, electronically control unit, ECU, ठीक है। इसी के साथ साथ यहां पर देखो नोजल लगी हुई है, इस नोजल को किससे कनेक्ट करा गया है, फ्यूल पीआर से, प्रेशर रेगुलेटर, यहां पर फ्यूल प्रेशर रेगुलेटर है। इससे पहले क्या लगा है, फिल्टर लगा है, पंप लगा है, यहां पर फ्यूल रिजर्वायर है, ठीक है, एक एक्स्ट्रा फ्यूल रिजर्वायर यहां पर आपको देखने को मिल रहा है, और इससे क्या कनेक्टेड है, बैटरी कनेक्टेड है। इसी के साथ अगर आप देखोगे तो यहां पर प्रेशर सेंसर का यूनिट कनेक्टेड है, फिर टेम्परेचर का यूनिट कनेक्टेड है, थ्रॉटल ओपनिंग का यूनिट कनेक्टेड है। मतलब क्या है कि सारी जानकारी यहां से किसके पास जाएगी, ईसीयू के पास जाएगी। बिल्कुल भी क्रिटिकल नहीं है, अगर आप दो मिनट मुझे ध्यान से सुन लोगे ये हंड्रेड परसेंट आपका क्लियर हो जाएगा, इससे इजी कुछ हो ही नहीं सकता। कुल मिला के आपने क्या करा, सारी चीजें हैं, एक बीच में कंट्रोल यूनिट लगा दी, इस कंट्रोल यूनिट को क्या करा, सबसे कनेक्ट कर दिया। मतलब सबसे मतलब यहां पर देखो बैटरी से भी कनेक्टेड है, थ्रॉटल ओपनिंग सेंसर से कनेक्टेड है, टेम्परेचर सेंसर से कनेक्टेड है, प्रेशर सेंसर से कनेक्टेड है, यहां पर भी एक टेम्परेचर सेंसर लगा हुआ है, ठीक है ना। engine स्पीड, ये बेसिकली टॉर्क मान लो, ये टी है ना, ये टॉर्क से भी कनेक्टेड है कि engine किस स्पीड से चल रहा है, वो भी जानकारी ईसीयू के पास जाने वाली है।
आ रही है बात समझ में? अब देखो क्या होता है, जैसे ही यहाँ पर सपोज कर लो कोई सक्शन का प्रोसेस हुआ और आपको एयर फ्यूल की सप्लाई प्रोवाइड करनी है, तो कमांड किसके पास जाएगी? ईसीयू के पास। ईसीयू को पता चला कि हमको यहाँ पर सप्लाई देनी है एयर फ्यूल की, कैसे देगा? ईसीयू के पास जो इंफॉर्मेशन आई, भाई engine सिलेंडर ने यहाँ पर जो सेंसर लगे हैं उस सेंसर की मदद से ईसीयू के पास कमांड गई कि एयर फ्यूल का मिक्सचर प्रोवाइड करो। तो ईसीयू ने क्या बोला? पंप को बोला, पंप को बोला कि भैया फ्यूल निकालो, तो पंप से फ्यूल निकला, फिल्टर में गया, फिल्टर हो गया, यहाँ पर इसका प्रेशर रेगुलेट हो गया, यहाँ पर आया फ्यूल की सप्लाई हो गई, एयर की सप्लाई हो गई, एयर फ्यूल का मिक्सचर अंदर। आ रही है बात समझ में कि नहीं आ रही है? आ रही है। कैसे ईसीयू काम कर रहा है, इस तरीके से ये जो ईसीयू है ये सबको कंट्रोल करेगा, प्रेशर को भी, स्पीड को भी, टेम्परेचर को भी, फ्यूल की सप्लाई को भी, हर एक चीज को ये कंट्रोल कर सकता है। ठीक है, आप सपोज कर लो आपने ईसीयू की कमांड को रास्ते में ईसीयू को कमांड दे दी कि भाई फ्यूल की सप्लाई को कट करो, तो क्या हुआ, यहाँ से जो प्रेशर पंप से जो फिल्टर हो से होके फ्यूल गया था, ये फ्यूल अब यहाँ पर फ्यूल रिजर्वायर में चला गया, फिर से पंप में चला गया, फिर से पंप में चला गया। पंप फ्यूल कहाँ से लेगा? इसी रिजर्वायर से लेगा। अगर आप सप्लाई कट करवाओगे, सपोज कर लो आपने बोला फ्यूल की सप्लाई कट करो, तो ईसीयू ने कमांड दी, तो यहीं से fuel fuel PR pressure regulating arrangement से होता हुआ वापस से फ्यूल रिजर्वायर में चला गया। आई बात समझ में? ऐसे चलता है। आपसे छोटे छोटे क्वेश्चन, प्यारे प्यारे क्वेश्चंस पूछे जाएँगे। अगर आज के सेशन में आपने सिर्फ मेरी बातें सुन भी ली होंगी ना, तब भी आप हंड्रेड परसेंट क्वेश्चंस लगा लोगे। आइडलिंग में पूछेगा रिच मिक्सचर, लीन मिक्सचर, ठीक है। आपसे इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स के बारे में पूछ लेता है, तो कंपोनेंट्स भी यहाँ पर आपको पता होने चाहिए कि क्या-क्या कंपोनेंट्स आपके यहाँ पर लगे होते हैं, ठीक है ना। तो ये चीज आपको यहाँ पर ध्यान रखनी है। ये mechanical हो गया, mechanical में कंपोनेंट्स पूछे गए थे, इस वजह से मैंने यहाँ पर कुछ कंपोनेंट्स के नाम वगैरह लिख दिए हैं। तो इस तरीके से mechanical इंजेक्शन सिस्टम आपका काम करता है, ठीक है जी। जैसे कि ये क्वेश्चन देखिए जरा, in some carburetors economiser device, economiser देखो, अच्छा हाँ एक चीज और सुन लो, एक चीज और सुन लो, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज याद आ गई मुझे। आपने देखा था कोल्ड स्टार्टिंग, ठीक है, तो कोल्ड स्टार्टिंग के टाइम पर जो एक्स्ट्रा रिच फ्यूल की सप्लाई हुई है ना, वो इकोनोमाइजर की मदद से एक्स्ट्रा फ्यूल सप्लाई कर दी जाती है, ठीक है। तो हमेशा ध्यान रखना, इकोनोमाइजर जो यूज करा जाता है that is used for the extra fuel supply, ठीक है, एक्स्ट्रा फ्यूल सप्लाई के लिए यूज होता है और कोल्ड स्टार्टिंग में यूज होता है। तो देखो कार्बोरेटर में इकोनोमाइजर कब यूज करते हैं, कोल्ड स्टार्टिंग के टाइम पर यूज करते हैं, ठीक है। एक क्वेश्चन और दिखाते हैं, इग्निशन सिस्टम बेटा अभी नहीं हुआ है तो इग्निशन सिस्टम अभी हम यहाँ पर डिस्कस नहीं करेंगे, ठीक है। चलो हम्म, अब यहाँ पर आंसर करो इस क्वेश्चन का। देखो इस क्वेश्चन का आंसर कर पा रहे हो, ये SSC JE का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, ट्राई करिए इसको।
SSC JE का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। कार्बोरेटर में फ्यूल जेट जो है with reference to level of the float chamber कहाँ रखा जाता है? थोड़ा ऊपर रखा जाता है या थोड़ा नीचे रखा जाता है या कहीं पर भी, या फिर सेम लेवल पर रख सकते हैं। अगर आप इस तरह के क्वेश्चंस के आंसर कर पा रहे हो तो SSC JE में भी आंसर कर ही लोगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। सोचिए इसके बारे में। बहुत ही बढ़िया। डायग्राम देख लो ना, डायग्राम देख लो, कोल्ड स्टार्टिंग में बनाया था ना, तो आपने ध्यान नहीं दिया है क्या डायग्राम पे? देखो फ्यूल जेट जो निकल रहा है उसको क्या करा है, स्लाइटली ये जो फ्लोट चैम्बर का लेवल है इससे ऊपर रखा है। क्यों रखा है? ताकि प्रेशर डिफरेंस की वजह से ही फ्यूल का क्या हो, फ्लो हो। तो यहाँ पर क्लियरली आपको विजिबल होना चाहिए कि हमने क्या करके रखा है, स्लाइटली ऊपर करके रखा है, ठीक है, slightly at the higher level, ठीक है। Option A will be your correct answer. अगला सवाल देखिए, सोलेक्स कार्बोरेटर अभी छोड़ दीजिए। Which of the following does not relate to spark ignition engine? अब देखो यही क्वेश्चन पूछा गया, स्पार्क इग्निशन engine से क्या रिलेटेड नहीं है। <laughs> अब क्या करोगे बताओ, क्या करोगे बताओ, कौन सा आंसर चूज करोगे? दिल पे हाथ रख के आंसर चूज करना पड़ेगा, <laughs> ऐसे मन से निकलेगा नहीं, बोला नहीं जाएगा। ऐसे क्वेश्चन में आंसर बोला नहीं जाएगा, बस ऐसे दिल पकड़ के गलत आंसर चूज कर लेना है, ठीक है। फ्यूल इंजेक्टर, क्योंकि कल मैं जब इग्निशन सिस्टम पढ़ाऊँगी ना तो आपको इग्निशन कॉइल दिखाऊँगी। कल बैटरी इग्निशन सिस्टम और मैग्नेटो इग्निशन सिस्टम दोनों पढ़ेंगे तो इग्निशन सिस्टम आपके क्लियर हो जाएँगे, ठीक है। Idling system is used, carburettor में आइडलिंग सिस्टम क्यों यूज करते हैं? For cold starting, to compensate for dilution of charge due to residual gases, for rapid opening of throttle, for meeting maximum power requirement. सही आंसर बताइए। <laughs> अकॉर्डिंग टू, ये सही आंसर दिया है, according to SSC JE option is B, according to me all the options are wrong. <laughs> सही है, तभी तो मैं बोल रही थी ना क्वेश्चन लेके आओ, पचास परसेंट क्वेश्चन गलत है। अब गलत में भी सही आंसर ढूँढने एक कला है जो आपको डेवलप करनी है। बताइए भाई, बहुत ही बढ़िया। To compensate dilution of charge residual gases की वजह से जो हो रहा है, ठीक है। Floating carburettor of petrol engine control, जो फ्लोट है ना, जो फ्लोट वॉल्व आपको डिस्कस कराया जो फ्लोट चैम्बर के अंदर था, वो क्या कर रहा है, किसको कंट्रोल कर रहा है? फ्लो रेट ऑफ एयर को कंट्रोल कर रहा है, फ्लो रेट ऑफ फ्यूल को कंट्रोल कर रहा है, flow rate of air fuel mixture को, या level of the petrol in the float chamber, petrol के लेवल को मेंटेन कर रहा है फ्लोट चैम्बर में। जो बी बोल रहे हैं ना वो बहुत जल्दी में है, बहुत जल्दी में है, चारों ऑप्शन उनको पढ़ने ही नहीं है, सीधा उनको जो है तुरंत जल्दीबाजी में आगे निकल जाना है। आगे बात समझ में? फिर से दिखा देती हूँ, ऐसी बातें तुम लोग लिख रहे हो, ए बी ए बी कर रहे हो। क्या कर रहा है ये फ्लोट चैम्बर? ये फ्लोट चैम्बर क्या कर रहा है? फ्यूल के लेवल को ही तो मेंटेन मेंटेन कर रहा है भाई। लेवल कम होता है तो ये यहाँ से हट जाता है और यहाँ से फ्यूल सप्लाई चालू हो जाती है। जब लेवल मेंटेन हो जाता है तो फिर से जाके यहाँ पर सेट हो जाएगा, ठीक है ना। तो भैया जी लेवल ऑफ द फ्यूल को ही तो मेंटेन कर रहा है, लेवल ऑफ द फ्यूल को ही तो मेंटेन कर रहा है। आज बहुत सारी स्लाइड्स हो चुकी हैं, <laughs> मुझे समझ नहीं आ रहा है कैसे इतनी सारी स्लाइड्स को कंट्रोल करें। ये हो गया फ्यूल इंजेक्टर, ये हो गया, ठीक है। तो level of the petrol in the float chamber इसको कंट्रोल करेगा, ठीक है। Carburettor is a part of lubrication system का पार्ट है, कूलिंग सिस्टम का पार्ट है, फ्यूल सप्लाई सिस्टम का पार्ट है, या ब्रेक सिस्टम का पार्ट है? किसका पार्ट है कार्बोरेटर, बताइए। फ्यूल सप्लाई सिस्टम का पार्ट है, ठीक है ना। Fuel supply system of petrol engine का पार्ट है। The function of carburettor, petrol refine the fuel, fuel की रिफाइनिंग में यूज होता है, या फ्यूल वेपर के प्रेशर को बढ़ाने में, या inject petrol in the cylinder, या फिर atomize and vaporize the fuel to mix it with the air in proper ratio. बताइए which option is the right answer, which option is the right answer?
ठीक है, बहुत सही। अब आपको फील हो पा रहा है कि आपका सिलेबस वास्ट है, डीप नहीं है, क्योंकि जो चीजें हमने आपको सिखाई हैं उससे भी बेसिक लेवल के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। ठीक है, मतलब आपने एक बार मुझे बैठ के सुन लिया है, आप ऑलमोस्ट 90% क्वेश्चंस आसानी से लगा लोगे। ठीक है, तो एटोमाइज करता है, वेपराइज करता है फ्यूल को, फिर एयर के साथ प्रॉपर रेशियो में मिक्स करता है। ये सब काम किसका है? कार्बोरेटर का ही है। अब बताओ, mixture of formation in carburettor, carburettor में जो एयर फ्यूल का मिक्सचर बन रहा है ये किस प्रिंसिपल को फॉलो कर रहा है? पिटॉप, पिटॉट ट्यूब प्रिंसिपल को, वेंचुरी प्रिंसिपल को, बॉयंसी प्रिंसिपल को, या फिर पास्कल लॉ को फॉलो कर रहा है? बताइए। बहुत सही, बढ़िया है। ठीक है ना, पास्कल लॉ को फॉलो करेगा? नहीं करेगा। किसको करेगा? प्रिंसिपल ऑफ वेंचुरी को फॉलो करेगा। देखो खूब अच्छे अच्छे क्वेश्चंस आपसे पूछे गए हैं। द इग्निशन, अब इग्निशन सिस्टम कल डिस्कस करेंगे, ठीक है, fuel injection system, हाँ चलो ठीक है, ठीक है, तो इतने ही क्वेश्चंस रखते हैं। अब आपको कोई भी दिक्कत होती है इसके अलावा जब आप क्वेश्चन सॉल्व करते हो तो आप यहाँ पर पूछ लेना। कल हमारा सुपर डुपर इंटरेस्टिंग सेशन चलने वाला है, क्योंकि कल मैं आपको वो सिखाऊँगी जो आपको अभी तक नहीं आता है। फ्यूल इग्निशन सिस्टम डिस्कस करेंगे, और उससे भी बेहतरीन सेशन मैं आपको बताऊँ, कल ही मतलब कल के ही सेशन में जो टॉपिक कवर होगा दैट इज सुपर चार्जिंग, जो आपको पढ़ के एकदम मजा आ जाने वाला है। मैं आपको बताऊँगी कि क्या हम मारुति 800 में जो engine लगा है उससे किया सेल्टॉस तक की पावर डेवलप करा सकते हैं। मतलब size of the engine change नहीं करेंगे, बट हमें एक्स्ट्रा पावर मिलने वाली है, एक्स्ट्रा परफॉर्मेंस मिलने वाली है। तो आपने आजकल देखा होगा गाड़ियों में, आप जब गाड़ी लेने जाते हो वो बोलते हैं कि भाई ये 1 लीटर का, अ, स-, नेचुरली एस्पिरेटेड engine है और ये 1 लीटर का टर्बो चार्ज है। तो वो क्या शब्द है, टर्बो चार्जिंग से ऐसा क्या इफेक्ट आ गया कि गाड़ी एक डेढ़ लाख रुपए आपकी महँगी हो गई। तो ये सारी चीजें हम कल के सेशन में डिस्कस करेंगे, आपको बहुत मजा आएगी, ठीक है। इसके अलावा आपको कोई दिक्कत हो, नोट्स रिलेटेड दिक्कत हो, तो यहाँ पर आप मैसेज कर देना, I will reply and I will resolve your problem, ठीक है। तो आज के सेशन को यहीं पर क्लोज करते हैं। थैंक यू वेरी मच। मिलेंगे आपसे कल शाम 7 बजे with the same subject with a different topic. Thank you.